हरे कृष्णा। आप सभी भक्तों को स्वागत है श्रीमद् भागवत कथा यज्ञ के चौथा दिवस में। सो हम चर्चा करते आ रहे हैं महाराज परीक्षित किस प्रकार से राज्य को त्यागे और गंगा के तट पर अनशन में बैठ गए और उसके उपरांत सुखदेव गोस्वामी प्रकट हुए गंगा तट पर और महाराज परीक्षित की जो प्रश्न था कि हे भगवान बतलाइए एक मरणशील व्यक्ति को जो मरने वाला हो उसको क्या करनी चाहिए, क्या सुननी चाहिए, क्या नहीं सुननी चाहिए, थोड़ा बतलाइए। और उसके उत्तर में सुखदेव गोस्वामी वर्णन करते हुए हमने कल चर्चा किए कि किस प्रकार से दक्ष प्रजापति भगवान महादेव जी के चरणारविंद में अपराध किए और उसके फलस्वरूप क्या हुआ, सती देहांत हुआ। और उसके बाद जो दक्ष का यज्ञ स्थल था सब छिन्न भिन्न हो गया और अंततोगत्वा दक्ष जी को जो है बकरे का सिर लगाया गया और वो अपना गलती को समझ पाए और महादेव जी के चरणारविंद में शरणागत होकर प्रार्थना किए और महादेव जी उनको क्षमा कर दिए। ये साधु का स्वभाव है, क्षमाशील होते हैं, वो कभी भी कोई बात को <clears throat> दिल में नहीं रखते हैं, है ना। तो इस प्रकार से महादेव जी क्षमा कर लिए। तो सुखदेव गोस्वामी कथा आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि <clears throat> भगवान का अंश अंश अवतार स्वयंभुव मनु का पत्नी हुई शतरूपा और मनु शतरूपा के संयोग से दो पुत्र हुए, एक का नाम था उत्तानपाद, दूसरे का नाम था प्रियव्रत। ये चौथा स्कंद में ही वर्णन इसका। उत्तानपाद और प्रियव्रत ये बड़े सशक्त और पराक्रमी राजा हुए। उत्तानपाद जो थे उनकी दो पत्नियां थे, एक पत्नी का नाम था सुनीति और एक का नाम था सुरुचि। ये दो पत्नियां थी उत्तानपाद महाराज जी का। मगर भक्तों जो सुरुचि थी उनके प्रति उनका ज़्यादा स्नेह था राजा उत्तानपाद जी का, मगर जो सुनीति थी उनके प्रति उनका उतना ज़्यादा स्नेह प्रेम था नहीं। खैर सुनीति की गर्भ से भक्त ध्रुव का प्राकट्य हुआ, सुरुचि के गर्भ से उत्तम का जन्म हुआ। उत्तम और ध्रुव, ठीक है, यहाँ तक तो कथा समझ में आ गया। अब एक बार की घटना बतलाते हैं सुखदेव जी। ऐसे ये तो मैत्री विदुर जी का संवाद है।
तो सुखदेव जी बतलाते हुए कहते हैं कि <clears throat> एक समय की बात है, राजा चक्रवर्ती सम्राट उत्तानपाद सिंहासन के ऊपर बैठे थे, राजा थे, और उनकी पत्नी जो सुरुचि थी वही पास में बैठी हुई थी, और उनकी जो बेटा था उत्तम, और उत्तम जो है वो भग-, आ, उत्तानपाद की गोद के ऊपर बैठ के खेल रहा था। छोटा बच्चा था, चार पाँच एक साल का, चार साल का लगभग था। तो उसी समय ध्रुव खेलते हुए वहाँ पर पहुँचे, और ध्रुव का उम्र भी वही लगभग लगभग पाँच एक साल था, ज़्यादा उम्र तो था नहीं, छोटा बच्चा पाँच साल का। जानकी को कितना साल हुआ? पाँच साल हो गया जानकी, कितना साल हुआ तेरे को? छः साल का हो गया, इससे एक साल छोटा था ध्रुव। तो भक्तों ध्रुव वहाँ पर पहुँचे। उत्तानपाद महाराज जो है, इतना स्नेह था उनके पुत्र किन के साथ, सुरुचि की बेटा उत्तम उनके साथ। तो ध्रुव जी आए तो उनको बहुत ज़्यादा प्रेम से उनसे ना देखें ना उनको आग्रह किए कुछ उनको लेने के लिए। और ध्रुव प्रयास कर रहे थे कि सिंहासन के ऊपर चढ़ के पिता की गोद में बैठने के लिए। ऑब्वियसली जो पुत्र होगा वो पिता की गोद में चढ़ना चाहेगा, और एक गोद में ऑलरेडी उत्तम थे कि तो दूसरा बेटा का तो इच्छा होगा ही ना मैं भी बैठूं पिता की गोद में। मगर हुआ क्या, उत्तानपाद महाराज जी ने उनकी पत्नी के स्नेह के कारण, प्रेम के कारण उन्होंने कुछ नहीं बोला ध्रुव को, ना ध्रुव को गोद में लिए, ना ही उनको कुछ बोले, कुछ प्रतिक्रिया नहीं किए। तो उतने में जो उत्तानपाद का पुत्र ध्रुव जो प्रयास कर रहा था चढ़ने के लिए, तब तक जो है सुरुचि वहां पर से कहती कि अरे ध्रुव, तू मीन्स व्यर्थ का प्रयास मत कर, तो क्यों प्रयास कर रहा है, क्योंकि तू तो चढ़ नहीं पाएगा पिताजी की गोद में, तू बैठने के योग्य नहीं है, you are not a qualified person, आप योग्य व्यक्ति नहीं हो। तो ध्रुव तो पांच साल का क्षत्रिय, क्षेत्र का लड़का था, क्षत्रिय था। सो ध्रुव जी बोले कि मैं नहीं चढ़ सकता हूं पिताजी की गोद में, कारण क्यों नहीं चढ़ सकता हूं, क्या कारण है? देखिए आपका बिना वर्षा का वर्षा का फीलिंग आ रहा है ना, <clears throat> लाइट नहीं था, हाँ ठीक है, तो ठीक है, आप लोग रिमझिम वर्षा का याद मत करिए, कथा में ध्यान दो। सो <clears throat> ध्रुव जी को सुरुचि ने बिल्कुल मना कर दिया, बोले कि बेटा तेरे को पिता की गोद में तू नहीं चढ़ सकता। बोले क्यों नहीं चढ़ सकता माँ? बोले बेटा तेरे को चढ़ने के लिए मेरे कोख से जन्म होना पड़ेगा, क्योंकि ना तेरे पिता के गोद में बैठने का अधिकार सिर्फ मेरे कोख से जन्म जो हुआ उसी का है।
बोला अच्छा, और बेटा मेरे कोख में जन्म होने के लिए बड़ा तपस्या करना पड़ेगा तेरे को, खूब घोर तपस्या करनी पड़ेगी और तप के माध्यम से भगवान का आराधना करना पड़ेगा। भगवान नारायण जब प्रसन्न हो जाएंगे, वो चाहे तो वो मेरे कोख से आप अगले जन्म में जन्म हो गए, फिर आप अपने पिता की गोद में चढ़ सकते हो। बड़ा विचित्र बात है ना, पुत्र नहीं चढ़ सकता पिताजी का। हाँ, और सौतिन थी ना सुनीति का, और सुनीति जानती थी मेरे पति मुझे उतना स्नेह प्रेम नहीं करते हैं, पर बच्चों को थोड़ी ना ये सब कहा जाएगा, बच्चे तो बच्चे होते हैं। पन भक्तों, सुरुचि इस प्रकार से बतलाई। खैर देखा जाए सुरुचि अच्छा मार्ग बतला रही थी, बोले कि बेटा ध्रुव, तेरे को भगवान का आराधना करना पड़ेगा, तेरे को भक्ति करनी पड़ेगी, उससे अगर भगवान प्रसन्न हो जाते हैं तेरे ऊपर, तब वो चाहे तो मेरे कोख से तेरे को जन्म दे सकते हैं। हम्म। और <clears throat> सुरुचि कहती हैं कि ना, तू इस जन्म में तो तेरा मुश्किल है पिताजी को, तू यहाँ से जो है यहाँ से साइड हो जा। और उत्तानपाद महाराज भी कुछ कह नहीं रहे थे, तो ध्रुव को बहुत हर्ट हुआ, बहुत दिल में लगा। ये भी क्षत्रिय का लड़का था, बहुत हर्ट हुआ। पिताजी तो कुछ तो बोले, पिताजी कम से कम बोलना चाहिए, नहीं नहीं छोटा बच्चा है छोड़ दो उसको, क्यों ऐसे बोल रहे हो। कुछ नहीं बोले, डर था स्त्री के प्रति। तो अब उत्तानपाद महाराज जी का पुत्र ध्रुव एकदम गुस्से में तिलमिलाते हुए, वहाँ कुछ कर नहीं सकता है, छोटा बच्चा है, क्या करेगा पिता माता को, <clears throat> वहाँ से चल दिया और सीधा जाकर उनकी माँ सुनीति के पास पहुंचा। लंबी लंबी सांस ले रहा था और एकदम क्रोध में था, ओंठ फड़फड़ा रहा था। माता सुनीति बोले क्या हुआ बेटा, क्यों क्रोध कर रहा है, क्या हो गया? बोले माँ मैं क्यों पिताजी की गोद में नहीं चढ़ सकता हूँ? और सुरुचि मैया ने बोला कि मुझे पिताजी की गोद में चढ़ने के लिए उनकी कोख से जन्म होना पड़ेगा मुझे, ऐसे क्यों, भेदभाव क्यों? फिर सुनीति समझाए कि बेटा देखो, आपके पिताजी मुझे तो बिल्कुल प्रेम नहीं करते हैं और सुरुचि को ज़्यादा प्रेम करते हैं, उसके कारण हमें तो कोई वैल्यू नहीं है। और बेटा जो सुरुचि ने आपको बताई, आपकी माँ सौतन माँ, वो कोई गलत थोड़ी बताई बेटा, बिल्कुल सत्य बात है। आपको पिता की गोद में चढ़ना है तो दुर्भागा है बेटा, मेरे कोख से तू जन्म हुआ, तो दुर्भागा है मेरे कोख से जन्म हुआ, इसलिए तू पिताजी के गोद में नहीं चढ़ सकता। हाँ, और दूसरी बात है, तो पिताजी के गोद में चढ़ना चाहता है तो जैसे सुरुचि बोली वैसे कर, वैसे मीन्स बोले कि भगवान का आराधना कर, भगवान का आराधना कर, भगवान अगर मिल जाए तो आप पिता की गोद में बैठ सकते हो।
तब ध्रुव सुनकर और माता कहें कि बेटा ध्रुव, किसी को निंदा नहीं करनी चाहिए, किसी को अपमान नहीं करनी चाहिए, ये सब हमारे कर्म के कारण हो जाता है, है कि नहीं। और सुरुचि जो भी कुछ कही बेटा वो आपकी भलाई के लिए कही, कोई गलत तो बोली नहीं उसने, उस तो आपने भगवान की भक्ति करने कही है। और दूसरा है, सुरुचि के लिए कभी भी अमंगल मत सोचना बेटा, किसी के बारे में अमंगल नहीं सोचना चाहिए हम लोग को। ये सुनीति शिक्षा दे रही है बच्चा को। हम होते तो क्या कहते, अब जाके उसको जला दूंगी, यण कर दूंगी, तैण कर दूंगी, छोड़ूंगी नहीं सुरुचि को, ऐसे कैसे बोल दी, उसका हिम्मत कैसे हुआ, मैं भी तो महारानी हूं ना। सुनीति इतना विनम्र थी। देखिए सुनीति नाम ही देखिए, नीति सु था और वहां सुरुचि, वो सिर्फ रुचिकर था मगर नीति नहीं था, यहाँ नीति है। हाँ, तो सुनीति बड़ा शांत स्वभाव की थी, इसलिए उनका बेटा ध्रुव को भी सलाह भी ऐसे ही शांत स्वभाव वाला सलाह दे रही थी। ध्रुव को निवेदन करी, कही कि बेटा तू जा, तू जाकर भगवान को प्रार्थना करो। तो फिर भगवान कहाँ मिलेंगे मैया बताओ, मुझे भगवान से मिलना है। बोले मिलना है तो मैंने सुना संत महात्मा लोग जो है जंगल में भगवान का आराधना करते हैं जाके, तो आप प्रयास करो, भगवान मिले। मेरा पूरा आशीर्वाद है, आप भगवत प्राप्त करके आओ। माँ ने आशीर्वाद दे के बेटा को भेजी। कितना साल का बेटा? आप में से कौन माँ होगी अपनी पांच साल के लड़का को बोले कि बेटा जा इस्कॉन मंदिर में जाके भजन कर, ऐसा कोई है यहाँ? हाँ। खैर पांच साल में तो छोड़ देते हैं माता लोग, जा जा प्रभु जी के पास जा, है? थोड़ा बड़ा हो गया, दस साल हो गया तो गलती से भी मत जाना, खतरनाक लोग ये लोग, ब्रेन वॉश कर देंगे, है ना। पांच साल में तो ये ज़्यादा बच्चा ये क्या समझेगा, इसलिए भेजते हैं और धीरे धीरे उसको रोक लगाया जाता है। उनको डर है कहीं मेरे पुत्र नालायक बन जाएगा विवाह ना करके, क्या होगा इसका समाज में। इसलिए हमारा, हमारे जैसे लोगों का रेयर है, रेयर पीसेस कहते हैं इसको, समझ रहे हैं। जैसे अनाकोंडा है, रेयर है ना, हाँ, अनाकोंडा जानते हैं, एक प्रकार का सर्प है और रेयर है वो, वो बहुत कम मिलते हैं। और, और क्या रेयर है, कुछ ऐसे प्राणी अभी रह रहे, मिलते नहीं हैं। वैसे ये प्रजाति कुछ दिन में नहीं दिखेंगे फिर, अब बहुत कम दिखते हैं, आगे जाके दिखेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि ना अभी के जो गृहस्थ हैं वो सिर्फ गृहस्थ में ही रहना चाहते हैं और अपनी संतानों के भी गृहस्थ में, गृहस्थ में फंसाना चाहते हैं। आप में से कितने भक्त ईमानदारी से बोलिए विवाह करके आप लोग खुश हैं?
ईमानदारी से बोला मैंने, ऐसे तसल्ली देने के लिए तो ठीक बोल, हाँ हाँ महाराज बहुत बढ़िया। ईमानदारी से बोलो कितना लोग खुश हो? बहुत कम होंगे जो खुश है। हमारे एक माता जी एनिवर्सरी था उनका, माता जी कहीं कि प्रभु जी हमारा बारह साल पंद्रह साल हो गया, हमारा झगड़ा नहीं हुआ पति पत्नी का। तो बोला बा बहुत बढ़िया है, हमें तो अनुभव नहीं है घर गृहस्थी का। हमने बोला सच्ची होगा। तो हमने बाकी भक्तों को बोले कि आज माता जी प्रभु जी का एनिवर्सरी है, पता है आप लोग का एक बढ़िया बात क्या है, ये दोनों आज तक झगड़े नहीं है, बारह पंद्रह साल हो गए। सभी हंसने लगे, प्रभु जी क्या जोक मारा आपने, पंद्रह साल से झगड़े नहीं है पति पत्नी में से, ये बहुत बड़ा जोक है, ऐसे संभव नहीं, ऐसे कहते हैं। खैर अच्छे गृहस्थ भी हैं, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, पर गृहस्थ जीवन में सुख ढूंढना ये मूर्खता है हम लोग का। गृहस्थ जीवन गलत नहीं है, गृहस्थ जीवन बहुत बढ़िया घर आश्रम है, जैसे हमने कल बतला रहे थे ना, आश्रम बहुत फर्स्ट क्लास है, मगर इसमें सुख ढूंढना ये बेवकूफी है। एक व्यक्ति का ना सोने का अंगूठी गिर गया, <clears throat> एक व्यक्ति का सोने का अंगूठी गिर गया, तो शाम को गिर गया, घर पे जाने के बाद देखा अंगूठी गिर, अंगूठी बोलते हैं आप लोग, अंगूठी बोलते हैं ना, सोने का था, घर पे जाके देखा अंगूठी गिर गया, और कहाँ गिरा उसको पता है, वहां पर वो बैठा था वहीं गिरा होगा, वहां से सीधा घर आया था। तो गया, जाते जाते रात को आठ बज गया था, समझ रहे हैं आप लोग, अंगूठी ढूंढने के लिए गया, रात को रात्रि आठ बज गया था, अंधेरा हो गया था। तो अंधेरा हो गया था, जहां उसने गिराया था वह अंधेरा था, तो वहां से थोड़ा दस पंद्रह कदम आगे जो है एक लाइट लगा हुआ था, स्ट्रीट लाइट। वो जाके उस जहां स्ट्रीट लाइट था वहां ढूंढ रहा था, बड़ा ध्यान से ढूंढ रहा है। एक व्यक्ति आया, आधा घंटे से ढूंढ रहा है। एक व्यक्ति वाला, बेटा भाई साहब क्या ढूंढ रहे हो? बोले भैया मेरा अंगूठी गिर गया है सोने का। बोले अच्छा कहाँ गिरा भाई साहब? बोले वो वहां गिरा है। तो भाई साहब यहाँ क्यों ढूंढ रहे हो? वो अंधेरा है ना, यहाँ ढूंढ रहा हूँ शायद मिल जाएगा, यहाँ उजाला है ना। समझ रहे हो, अंधेरा है इसलिए वहां नहीं जा रहा है, कहाँ ढूंढ रहा है? जहां लाइट है। ये स्थिति हम लोग का है। <clears throat> हम लोग चकाचौंध जहाँ है ना, दिख रहा जो है ना, वहां हम ढूंढ सुख ढूंढ रहे हैं। ये मिलेगा, कुछ ना कुछ तो मिलेगा, आज नहीं तो कल तो मिलेगा। यूं देखो, ये देखो अभी बस कितना है, पांचवी क्लास पास होते ही छठी क्लास जाते ही मजे ही मजा। छठे क्लास में फिर जाके बोलते नहीं, सातवीं क्लास में बहुत मजा है, छठी क्लास में उतना मजा नहीं। दसवीं क्लास आ जाए तो बहुत बढ़िया मजा है। बोले नहीं यार स्कूल में मजा ही नहीं है, मजा तो असलियत में कॉलेज में है। कॉलेज जाएंगे तो मजा है, कॉलेज पहुंचने के बाद पता चलता है मजा कर और कहीं है। और वो मजा प्राप्त करने के लिए जब प्रयास करता है उसको लगता है और कहीं मजा है। जीवन ऐसे खपा देता है उसको मजा कहीं भी मिलता, क्योंकि गलत जगह में ढूंढ रहा है ना मजा, उसने ढूंढ ही रहा है गलत जगह पे।
भगवान ने तो बिल्कुल एकदम प्रतिज्ञा करके कह रहे हैं भगवत गीता में। क्या कह रहे हैं पता है? मामुपेत्य पुनर्जन्म दुखालय अशाश्वतम। ये कैसा है ये संसार? ये भौतिक संसार का परिचय क्या दिया है ठाकुर जी ने? आ जाइए, आगे आ जाइए। एक बार सभी भक्त महामंत्र से स्वागत करिए सब भक्तों को। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम। सभी सुखपूर्वक बैठ जाइए, बात ना करिए, आ जाइए। और हमारे बीच में आज हमारे बहुत वरिष्ठ भक्त योगेंद्र बंदन प्रभु जी और साथ साथ में निरंजन शेष प्रभु जी भी पधारे हुए हैं। हम दोनों भक्त को स्वागत करते हैं एक बार महामंत्र से। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे। तो ये सब बाद में कर सकते हैं, अभी वहाँ करके बैठ जाइए ना, अब बीच में कथा में डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। सब सुखपूर्वक बैठ जाइए, आराम से बैठ के कथा सुनिए, उधर से ही चले जाइए, हाँ वहाँ जाके बैठ जाइए। तो आ, क्या कह रहे थे हम? कुछ तो कह रहे थे ना, इसलिए बीच में डिस्टर्ब होता है ना, मैं भूल जाता हूँ क्या कह रहा था। अब फ्लो में चल रहा होगा तो चलता रहेगा। हाँ, भगवान कृष्ण कहते हैं दुखालयम अश्वासतम। ये संसार का परिचय कैसे दे रहे हैं? कहते हैं कि एक तो ये संसार दुखालय है और दूसरा क्या परिचय दे रहे हैं? अशाश्वत, यानी टेम्पररी है। अश्वत्थ समझ रहे हैं ना, मीन्स परमानेंट नहीं है संसार, टेम्पररी है। और ये है कैसा? दुखालय है, यहाँ दुख ही मिलेगा, समझ रहे हैं? अच्छा, जहां दुखालय वहां सुख ढूंढना कितना बुद्धिमानी है। हाँ जी, जहां दुख मिलेगा भगवान का, यहाँ दुख का आलय है। जैसे ग्रंथालय में क्या मिलेगा आपको जाने से? ग्रंथ मिलेंगे, सीधी बात है। हिमालय में क्या मिलेगा जी? बर्फ मिलेगा, हिम मिलेगा, है ना? वैसे दुखालय में क्या मिलेगा? अगर भगवान ये कहते मामुपेत्य पुनर्जन्म सुखालय में अशाश्वतम, एटलीस्ट ये बोल देते भगवान तो अच्छा होता ना, सुखालय यहाँ सुख मिलेगा आपको। भगवान ने बोले दुखालय है, टैग लगा दिए। टैग समझ रहे हैं ना? टैग इसमें लिखा हुआ है दुखालय है, और हम लोग यहाँ आके ढूंढ क्या रहे हैं? सुख ढूंढ रहे हैं। कितना बेवकूफी हमारा, देखिए, जहां दुख का घर है वहां हम लोग ढूंढ रहे हैं सुख। मिलेगा? बिल्कुल नहीं मिलेगा। जहां दुख है वहां सुख कैसे मिलेगी? और हमको कभी कभी सुख मिलती है, वो सुख कैसा है बताऊं मैं? दो दुख का बीच वाला समय को हम सुख मान बैठे हैं, समझ रहे हैं? दुख क्या है, सुख क्या है? एक दुख है वो समाप्त होकर दूसरा दुख शुरू होने वाला, बीच वाला समय का हमको क्या लगता है? हाँ हाँ हाँ, क्या बात है, बहुत बढ़िया। हमको उसको लगता है ये सुख है। पहले जमाने में जो राजा होते थे महाराज, कोई अगर कुछ अपराध करता एक प्रकार का दंड देते हैं उनको। क्या करते पता है? उसको नदी में या सरोवर में ले जाते, ले जाकर उसको चोटी पकड़कर उसको पानी में डुबाते, और तब तक डुबाते जब तक एकदम छटपटाएगा, जो पूरा बिल्कुल छट-, छटपटाएगा, और अंत तक तो एकदम सांस उसका जस्ट बंद होने वाला होगा, तब उसको ऊपर उठाएंगे थोड़े समय। तब सोचता है हे भगवान बच गया मैं। थोड़ी समय वो सांस लिया नहीं लिया, वापस डुबाएंगे उसको, वापस छटपटाएगा और छटपटाएगा, फिर वापस ऊपर उठाएंगे, और थोड़ी समय उसको थोड़ा लगेगा कि हाँ कितना सुख है इस संसार में, तब वापस डुबाया जाएगा। और यही स्थिति है हमारे समाज में। क्या स्थिति है प्रभु? ये सामने आप लोग कोई, कोई बात नहीं करेंगे, नहीं चल रहा है रहने दो। आवाज आ रहा है आप लोगों को? बिल्कुल आ रहा है, कोई डिस्टर्बेंस मत करिए, आ रहा है ठीक से, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है जी। जिनको नहीं आ रहा है थोड़ा इस साइड आ जाइए, ये, ये साउंड को थोड़ा घुमा सकते हो आप उस तरफ, ताकि सबको सुनाई दे ना। बंद है तो कोई बात नहीं, चिंता नहीं, ठीक है ना, आवाज़ आ रहा है ना, ठीक है, हाँ जी। सो कहाँ पर थे? सुखाड़ा दुखाड़ा में थे ना, हाँ। तो हम कह रहे थे कि एक दुख खत्म होके दूसरा दुख प्रारंभ होने के बीच वाला टाइम जो बहुत क्षणिक होता है, उस टाइम को हमको लगता है बहुत बढ़िया आनंद है, बहुत सुख है, है ना। ये पूरा मूर्खता है हम लोग का, वो सुख नहीं है, वो दुख आने का एक संकेत है। आज तक बताइए कभी आपके जीवन में दुख खत्म हुई है? किसके जीवन में दुख खत्म हो गई है कि महाराज अभी बिल्कुल सुख है हमारे जीवन में, कोई दुख नहीं रह गया, ऐसा कोई है यहां पर? ना, एक व्यक्ति नहीं मिलेगा जो बोलेगा कि मेरा जीवन में अभी सुख है, अभी दुख नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा नहीं हो सकता है। वो कितना बड़ा से बड़ा व्यक्ति क्यों ना हो, बड़ा नामी से नामी व्यक्ति क्यों ना हो, धनी से धनी व्यक्ति क्यों ना हो, वो व्यक्ति कुछ ना कुछ उसको दुख तो रहेगा ही रहेगा। इसलिए कहते हैं जन्म मृत्यु जरा व्याधि दुख दोषानुदर्शनम। इसलिए व्यक्ति को ये दर्शन करना चाहिए, ये दुख है। कौन सा दुख को देखना चाहिए? जन्म है, मृत्यु है, और जरा और व्याधि, बुढ़ापा और क्या है, बीमारियां। ये चार जीवन में परमानेंट दुख है हमारा। जन्म बहुत दुख है। भगवान तीसरा स्कंद में भागवत में ही वर्णन करते हैं कितना दुख है जन्म। नौ महीना तो कोई एक बच्चा को उल्टा लटका के रखा जाता है गर्भ के अंदर, उल्टा ही रहता है ना, बच्चा सीधा नहीं रहता है। कैसे रहता है? मुंडी नीचे और पैर, आपको हम पांच मिनट के लिए बांध देंगे, नीचे मुंडी करके ऊपर पैर, रह पाएंगे? नहीं रह पाएंगे, बहुत तकलीफ होगी नहीं। मगर वो बच्चा को, या हम खुद बच्चा किया, हमारा स्वागत ऐसे ही हुआ था भक्तों। इस संसार में हमारा स्वागत कैसे हुई थी? नौ महीना उल्टा लटका कर स्वागत किया गया था।
है ना प्रभु? आप देखिए जब जन्म होता है बच्चा का मुंडी पहले बाहर आता है, राइट? फिर धीरे धीरे उसको बाहर निकाला जाता है, उसका पैर लास्ट में रहता है, है ना? तो उसको वो ऐसा उल्टा रहता है लटक के। नौ महीना, एक नहीं, दो दिन नहीं, तीन दिन नहीं, ऐसा कारागृह, पेट रूपी कारागृह में नौ महीना रहना पड़े। और कैसा है? फर्स्ट क्लास का एसी कमरे में रखा जाता है ना, एसी है। भक्त विचार करिए, पेट में खून है, पीब है, मज्जा है, हड्डी है, मांस के बीचों बीच उसको एकदम पैक करके रखा जाता है, हवा तक नहीं जाएगी उसके पास, है ना? वो अगर भूख लगे चीखे अंदर, कौन सुनने वाला होगा अंदर? आप बताइए, उस बच्चा का कोई नहीं सुन पाएगा उसका चीख, है ना? और ऊपर से अगर माँ अगर कोई खट्टा खा लेती है ज्यादा, उस समय गर्भ में शिशु रहेगा, वो बच्चा को बड़ा जलन होता है, उस समय उसका स्किन बहुत सॉफ्ट रहता है, बहुत कोमल स्किन रहता है, तो उसको बहुत जलन होती है। अगर माँ कोई तीखा खा लेती है उस समय तो उसको बहुत जलन होती है, मगर कुछ नहीं कर पाएगा, हाथ तक हिला नहीं पाता है, मुंडी नहीं हिला पाता है, कुछ नहीं कर सकता है। हाय हाय क्या हालत होता होगा सोचिए आप, है ना? ऐसा उसको स्वागत होती है। नौ महीना तक उसको ऐसे ही रहना पड़ेगा, कुछ नहीं कर पाएगा वो। ऐसा संभव है उसको पहले निकाला दिया जाए? नहीं निकल पाएगा वो, है ना? अगर पहले उसको अगर ऑपरेशन करके निकला, मरा रहेगा बच्चा, नहीं आ सकता है। उसको नौ महीना पूरा समय देना पड़ता है। इसलिए कोई जो होता है प्री डिलीवरी होता है कभी कभी, वैसे बच्चे ना वो जीवन भर ना कुछ अपंग हो जाते हैं। अगर पहले एक महीना पहला जन्म हो जाता है, बच्चा का शक्ति नहीं रहता है, उसको पूरा मैच्योर होने के लिए पेट में उसको समय चाहिए नौ महीना। और ये नौ महीना तक भक्तों हम लोग का सबका ऐसे स्वागत हुई है इस संसार में। नौ महीना हमको उल्टा लटका कर लाया गया है। और जैसे बच्चा जन्म होता है, हाय हाय हम लोग क्या हंसते हैं, मेरा बेटा, मेरा लाली, मेरा लाला, बेचारा वो रोता है, हम खुश होते हैं, है ना? जन्म होते ही बच्चा रोता है कि हंसता है? आपके बच्चा जन्म होके रोया था कि हंसा था? थोड़ा याद करो। बोले नहीं महाराज, हमारा बच्चा तो हंसते हंसते आया था ना। एक भी ऐसा बच्चा नहीं होगा जो हंसते हुए आता है, नहीं, बिल्कुल नहीं है। ये बस भगवान श्री कृष्ण जब माता जसोदा की, सॉरी नाम देवकी की गर्भ से प्रकट हुए थे, वो हंसते हुए आए थे। बाकी सब भी एक रोते हुए आए हैं। और जैसे जन्म होता है रोता है, अच्छा नहीं रोता है तो हम चिंता में आ जाते हैं, रो क्यों नहीं रहा है, है ना? बच्चा जन्म होने के बाद अगर रोएगा नहीं तो टेंशन में हम आ जाते हैं, क्या हो गया? उसको पीट पीट के रुलाते हैं, है कि नहीं? तमाचा लगा लगा कर उसको मारते हैं। जब रोना शुरू करता है तब हमको बड़ा मुस्कान आता है, वाह मेरा बेटा रोने लगा, अब सही सलामत। देखिए स्वागत क्या होता है। मान लो इस संसार में आपको बहुत कोई संकट आ जाए, दुख आ जाए, आप दुखी हो, कोई आके बोले वाह मजा है ना, आपको कैसे लगेगा? और हमारा स्वागत ऐसे हुई है, हम रोए और हमारा माता पिता सगे संबंधी सब लोग हैप्पी बर्थडे टू you, सभी एक बड़ा आनंद लिया है ना। क्यों रोता है बच्चा, ये भी भागवत में आता है। क्यों बच्चा रोता है, पता है क्यों रोता है? बच्चा जब गर्भ में होता है तब वो भगवान को प्रार्थना करता है। हर एक बच्चा, हम लोग ने भी प्रे किया था, हमने भूल गया, बस इतना ही बात है। क्या प्रार्थना किया था माँ के गर्भ में? बोले कि हे प्रभु, हे भगवान, कहाँ हम, कहाँ से नरक में डाल दिया आपने, इतना कठिन स्थिति में मुझे डाल दिया, या मैं सांस नहीं ले पा रहा हूँ, या मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ, कुछ कर नहीं सकता हूँ, मेरा इच्छा के अनुसार कुछ भी नहीं हो रहा है। भगवान, मैं आपके चरणारविंद में मैं नमस्कार करता हूँ, मैं प्रार्थना करता हूँ, प्लीज इस, इस गर्भ से बाहर निकालिए मुझे। बस बाहर आते मैं प्रॉमिस करता हूँ आपको, मैं बाहर आते आपका भजन करूंगा। मैं, हमने प्रॉमिस किया भगवान की कोख में, सॉरी माँ की कोख में प्रॉमिस करते हैं। जब बाहर आते हैं, जब माँ बोलती है ला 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 लो लो लाली, पापा बोलते हैं मेरे लाला, जैसे ही लोग हमको प्रेम दिखाते हैं सगे संबंधी, तो बच्चा उनकी प्रेम में ऐसे फंसता है, ऐसे फंसता है, फिर भगवान भगवान उसके जीवन में समाप्त, फिर उसको भगवान का कोई लेना देना भूल जाता है। इस संसार की मोह माया में करूंगा, एटलीस्ट ये तो, तो कहेंगे ये संकट से निकाल दोगे तो हम नारियल फोड़ेंगे आपके मंदिर में आके, है ना। एटलीस्ट हम प्रार्थना करेंगे, नहीं तो हम कुछ ऐसे करेंगे, कोई दान देंगे, कुछ पुण्य करेंगे, भगवान इस संकट से निकालो हमको, बहुत संकट है हमारे जीवन में, है ना। जब इस संसार में हम इस समय कर सकते हैं तो पेट में नहीं किए होंगे हम लोग, आपको क्या लगता है? उस समय भी वो सोच सकता है बच्चा, बस बोल नहीं पा रहा होगा, उसको सब कुछ सुध बुध है उस समय, मगर वो बच्चा कुछ कर नहीं पाएगा पेट में। मगर उस समय भक्तों हम लोगों ने भगवान को प्रॉमिस किया है, हमने वचन दिए थे कि प्रभु हम बाहर आते हैं आपका भजन करेंगे, मगर हम जैसे बाहर आए माता पिता और सगे संबंधों के बीच में भूल गए ठाकुर जी को। भूले तो भूले, ऐसे भूले, ऐसे भूले, आज तक भूले हैं कि नहीं है? आज तक भूले हुए हैं, अब भी नहीं याद आता है ठाकुर जी को। और हमारा संबंध कैसा है ठाकुर जी के साथ? छत्तीस का आंकड़ा, छत्तीस समझ रहे हो? भगवान अगर ऐसे हैं मुंह करके, हम ऐसे हैं, इस तरफ मुंह करें, कोई लेना देना नहीं ठाकुर जी से, <clears throat> है कि नहीं है? ये स्थिति हम लोग का। बताइए क्या दुर्दशा है। और भक्तों ये जन्म है, और हम लोग जन्मदिन मनाते हैं, बाप रे बाप, है कि नहीं? हर साल जैसे एक एक साल पूरा होती है हमारा, हम लोग ने केक कटिंग करते करते क्या बोलते हैं, हैप्पी बर्थडे टू you, आपका जन्मदिन का बहुत बहुत बधाई हो। काहे का बधाई? बेचारा का जीवन का एक साल निकल गया हाथ से, उसको बधाई किस बात का है? आप सच में विचार करिए, ये जो हैप्पी बर्थडे वाला कितना खतरनाक है। एक साल हाथ से निकल गया। क्या जी निर्मला माता जी, अगर आप, आपका साल उम्र सौ साल का है, आपका भी कितना साल हो गया माता जी?
हाफ सेंचुरी हो गया पचास, ठीक है ना? तो पचासवीं साल आ गया आपको, तो आपको आके हम कहेंगे माता जी बहुत बढ़िया, हैप्पी बर्थडे। ये कितना मीन्स दुख की बात है भाई। पचास साल उनकी, उनकी समय निकल चुका है। अगर उनको एक साल बढ़ाता, अगर बढ़ जाता तो उनको हैप्पी बर्थडे बोलना चाहिए। बहुत अच्छा, आपका एक साल जुड़ गया आपके जीवन में। हमारे जीवन में एक एक दिन घट रहा है कि जुड़ रहा है? घट रहा है कि जुड़ रहा है? घट रहा है। और हम लोग बड़ा मजे करते हैं, है ना? हर साल हम लोग हैप्पी बर्थडे मनाते हैं। नहीं, उस सच में हैप्पी बर्थडे मनाना चाहते हो तो मंदिर में जाके भगवान से प्रार्थना करो, प्रभु एक साल निकल गया, कुछ नहीं कर पाया आपके लिए, इस साल कम से कम कृपा करिए मैं कुछ आपका भजन करूं। अगर सच में बर्थडे मनाना चाहते हो ठाकुर जी को जाके प्रार्थना करो। बाकी ये केक, और केक का विधि प्रभु जी बड़ा विचित्र विधि है। आहा हाँ, बहुत विचित्र विधि। भक्तों एटलीस्ट आप लोग तो ऐसा ना करो। हम भक्तों को भी कहते हैं भाई केक के ऊपर एक तो मोमबत्ती डालते हो जो गंदे वस्तु से बनता है, समझ रहे हो? जो पेट्रोलियम है उसका सबसे जो बच जाता है लास्ट में पेट्रोलियम का सबसे कचरा जो होता है वो मोम होता है, मोमबत्ती, उससे बत्ती बनाया जाता है मोम से। वो मोमबत्ती को हम क्या करते हैं, खाने वाला वस्तु के अंदर डालते हैं, लगाते हैं, सबसे बड़ा गलती। और उसके बाद उसको क्या करते हैं, आग लगाते हैं। और उसके बाद क्या करते हैं, मुंह से फूंक मार के बुझवाते हैं। और किससे? बच्चे से। और वो केक को महाप्रसाद के रूप में खाते कौन? बड़े। आहा मेरे बच्चे का महा महाप्रसाद, उसका झूठन गिरा है फूकते समय। अब बताइए, एक बच्चा का झूठा खाएंगे बड़े, बच्चे को आशीर्वाद मिलेगा? नहीं मिलेगा, उसका आशीष नहीं मिलेगी। तो ये बिल्कुल विपरीत, ये सब अंग्रेज लोगों का स्टाइल है, उन लोग का सब ये सब किया हुआ कर, करतूत है। भक्तों हमको ऐसे नहीं, केक भले ही केक बनाओ मगर भगवान को चढ़ाओ, तुलसी डालकर ऑफर करो, उस केक को निकाल के आप बुजुर्गों को पहले दो, वो मोमबत्ती वाला नाटक नहीं करना चाहिए। तो खैर जो भी है, हमारा प्रसंग ये था भक्तों, जन्म बड़ा कष्टदायी है और जन्म जैसे ही होता है कोई बच्चा, उसके पीछे मृत्यु लग जाती है, कभी भी मृत्यु हो सकती है। जन्म होते ही मृत्यु का भय है। और मृत्यु कितना कष्टदायी है, आप लोग कब मरे हो? क्वेश्चन ही गलत पूछ लिया ना। कभी नहीं मरे, हमको अनुभव नहीं मृत्यु का। जो मरता है उसको देखो कम से कम मरते समय उसका क्या स्थिति होती है। हंसते हुए कोई मरता है? बोले बेटा ध्यान रखना, बेटी ठीक है, पत्नी को पत्नी ध्यान रखना, हंसते हुए बहुत बढ़िया। ऐसा कोई मरता है? मरते समय उसका मुंह को देखना, बिल्कुल एकदम कष्टदायी मुंह रहता है उसका। क्यों? जब मरता है व्यक्ति, वर्णन है शास्त्रों में, उसको एक करोड़ बिच्छू डंक मारने से जितना कष्ट होता है, उस समय प्राण शरीर से निकलते समय उतना ही कष्ट होता है।
कितना? एक करोड़ बिच्छू डंक डंक मारेंगे जब। आप लोगों को भी डंक मारा है बिच्छू, जिसको मारा है उसको पूछो कितना कष्टदायी है। एक बिच्छू भी अगर डंक मारेगा ना, जीवन भर भूल नहीं पाओगे वो डंक को। ऐसे भयानक कष्ट होता है। और वैसे भक्त तो एक करोड़ बिच्छू एक साथ डंक मारेंगे, क्या स्थिति होगी? और मृत्यु के समय प्राण जब निकाला जाता है, प्राण यानी आत्मा को जब शरीर से खींच के निकालते हैं तो बहुत कष्ट होता है। क्यों? इतना तगड़ा आसक्ति है इस शरीर के प्रति हमारा, बहुत आसक्ति है, है ना? सब मर जाए चलेगा, मैं ना मरूं बस, इतना आसक्ति शरीर के प्रति है ना। करोड़ों खर्च करने के लिए रेडी हो जाएंगे, मरना नहीं चाहिए हम, है कि नहीं है? मगर निश्चित है मरेंगे, कुछ भी कर लो मरना तो है, पक्की बात है। मगर कोई एक नहीं चाहता, जैसे हमने कल चर्चा कर रहे थे। और नहीं, इतनी इतना आसक्ति होने के कारण ही हमारे को जब बाहर निकाला जाता है शरीर से खींच के, बेटा चल तेरा समय हो गया, तो हमको बहुत कष्ट अनुभव करना पड़ता है। देखिए, कोई घर के प्रति आसक्त तो घर से आपको निकाल दिया जाएगा, कैसे होगा? कितना टेंशन होगी। कोई गाड़ी आपका बहुत प्रिय गाड़ी आपको ठुक ठोक दिया किसी ने, कितना गुस्सा आता है। गाड़ी छोड़ दो, मोबाइल को अगर कोई ले ले चुरा के, क्या स्थिति होगी आप लोगों का? आजकल सबसे प्रिय हमारे मोबाइल है, है ना? अगर वो अगर गुम जाता है, टूट जाता है, हमको बड़ा टेंशन होता नहीं होता है। एक साधारण वस्तु, ये निर्जीव वस्तु है, इसमें कोई प्राण नहीं है, इतना आसक्ति है ये शरीर के प्रति, उतना हमारा आसक्ति, उसको जब निकाला जाता है बड़ा कष्ट होता है हमको, बहुत कष्ट होती है। हाँ, तो इसलिए मृत्यु बड़ा कष्टदायी है, बहुत कष्टदायी है भक्तों। और इसके बीच में दो चीज है, जन्म मृत्यु के बीच में क्या आता है? बड़ा बीमारियां आती है शरीर में, बहुत एक बीमारियां आते हैं। यहाँ सभी एक है हम लोग, हंड्रेड एंड वन परसेंट में गारंटी देके कह सकता हूँ, कोई यहाँ पर ऐसा नहीं होगा किसी को कोई बीमारी ही ना हो, कुछ ना कुछ होगा, कुछ ना कुछ छोटा मोटा भी हो सकती है, मगर होता ही होता है सभी एक को। ये शरीर को इसलिए कह दिया गया है शरीर विद्या जाल जड़ इंद्रियता है काल। ये शरीर कैसा है? अविद्या का जाल है, अविद्या का घर है, यानी बीमारियों का घर ऐसे कहा गया। ये बीमारियों का घर है इस शरीर, एक के बाद एक, एक के बाद एक, हजारों बीमारियां आती है शरीर में, पता नहीं कहां से आती है इस शरीर में बीमारियां, और कितनी कष्ट भुगतना पड़ता है इस बीमारियों के बीच में हमको, हाय हाय लगा रहता है। कितने ऑफिस दफ्तरों, सॉरी, कितने ही हॉस्पिटलों में हम भटकते रहते हैं। हम्म। हम लोग कहते हैं हमारा बड़ा उदयपुर अब बहुत प्रगति कर लिया, क्यों ना, अच्छे अच्छे हॉस्पिटल्स खुल गए, क्या कहते हैं? हॉस्पिटल अच्छा फैसिलिटी है उदयपुर में, अब इसलिए हमारा उदयपुर प्रगति हुआ। प्रगति हुई है कि अवनति हुआ है? हॉस्पिटल ज़्यादा अच्छा है मीन्स ज़्यादा अच्छे बीमारी लोग भी हैं, बीमार लोग ज़्यादा बढ़ रहे हैं इसलिए हॉस्पिटल भी बढ़ रहा है। इसका मतलब प्रगति कैसे हुआ? अगर हॉस्पिटल कम हो जाए उदयपुर में तब माना जाए कि भाई हॉस्पिटल अभी चल नहीं रहा है, इसका मतलब उदयपुर में लोग स्वस्थ है, ये प्रगति है। हमारा प्रगति उल्टा है, हॉस्पिटल्स बढ़ रहे हैं तो हम बोलते प्रगति हो गई हमारा। अच्छा उदयपुर में अच्छा फैसिलिटी मिल रहा है आजकल हॉस्पिटलों में, यानी बीमार लोग ज़्यादा है, सब एक बीमार है। और भक्त और बुढ़ापा, बुढ़ापा का क्या कहा जाए, जो बूढ़े हैं उनको पूछ लीजिए। आप में से कितने लोग बूढ़े हैं अपने आप को मानते हो? कोई नहीं मानेगा, मुझे पता है, कोई एक नहीं मान ले, बिल्कुल नहीं। हाथ उठाना भी तो ऐसे उठाएंगे, बूढ़ा तो हो रहा हूं, आधा बूढ़ा है कि नहीं है? बिल्कुल शर्म आती है वो ये बोलने के लिए कि हम बूढ़े हो गए करके। बोलेंगे बूढ़ा होगा तेरा बाप, मैं क्यों? बहुत विचित्र बात है ना। कोई, कोई नहीं चाहता बूढ़ा हो, चाहता है ना, बिल्कुल नहीं चाहते हम लोग बूढ़ा होने के लिए। मगर करें क्या, भगवान ने नोटिस भेजते हैं, टाइम हो गया, घर खाली करना है, भाड़े का घर है बेटा, छोड़ देना, ये लो नोटिस है। नोटिस आया क्या, एक बाल एक दिन ऐसे कंघी करते समय एक बाल यहाँ पर वाइट दिखा, ओ बड़ा टेंशन है, बूढ़ा होने लगा क्या। पर उसी समय टीवी में गोदरेज हेड है ना, क्यों चिंता कर रहे हैं, बस उस नोटिस को फाड़ के कचरे डब्बा में, नोटिस फेल। वापस एक नोटिस भेजते हैं, क्या, धीरे धीरे लगता चश्मा, आंख को दिखाई कम देता है। बोला बेटा घर खाली करना पड़ेगा, समय आ गया तेरा, भाड़े पे है तू, कोई बात नहीं, लेंस है ना, ऑपरेशन कर दिया जाए, लेंस लगा लिया जाए। उसको भी फाड़ देते हैं नोटिस। फिर और एक नोटिस भेजते हैं ठाकुर जी, कौन सा, कान को धीरे धीरे सुनाई कम पड़ता है, फिर मशीन लगा दिया जाता है फर्स्ट क्लास का, है ना। हम नोटिस के ऊपर नोटिस, नोटिस के ऊपर नोटिस फाड़ते हैं। भगवान लास्ट में कहते हैं ठीक है मैं भेजता हूं, यमराज जी जाओ उसका ठिकाने लगाओ। फिर लास्ट में यमदूत आते हैं, पीट पाट के उठा के ले जाते हैं। और ये सभी एक के जीवन में भक्तों, ये चार कष्ट तो हम लोग का है ही है। उसके अलावा तीन कष्ट तो मैंने बताया था आपको, आदि दैविक, आदि भौतिक, आध्यात्मिक। एक पहले दिन या दूसरे दिन बतलाया था आपको, स्मरण होगा तो। कष्टों के बीच में जूझ रहे हैं हम लोग, फिर भी हम लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि मैं कष्ट में हूं। कोई पूछ लेता है हमको how are you, क्या जवाब तुरंत देते हैं, फाइन thank you.
है ना? यही यही जवाब देते हैं आप लोग? क्या आप लोग कुछ बोलते हैं? नहीं, बहुत बुरा सा हाल है मेरा। नहीं फाइन thank you पहले तो यही बोल देते हैं, बाद में पूछते हैं ठीक है ना, सच में सब ठीक है, ठीक है ना? अरे यार क्या बताऊं, सब कुछ ठीक है, बस पत्नी झाड़ू से पीटती है यार रात को। अरे ये सबकी पत्नी करती है यार, दूसरा कुछ बता। अरे यार थोड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस है। अरे ये सबके साथ होता है कुछ। अरे बेटा बात नहीं मान रहा है, मैं मजाक कर रहा हूँ, कुछ बात में ना आप सीरियस मत लेना ना। तो एक के ऊपर एक ऐसे बतलाता है, ऐसे बतलाता है, बेचारा वो पूछने वाला सोचता है तेरे से तो अच्छा मैं हूँ, <laughs> तेरे से अच्छा मैं हूँ, इतने कष्ट बतला देता है वो। थोड़ा नजदीक आके पूछो सब ठीक है ना, तो बतलाता है वो अपना दिल की बात। इतने भरा हुआ है उसके दिल में कष्टों को दबा दबा के रखा रहता है। और ये हम सबका स्थिति ऐसे ही है भक्तों। इसीलिए ये गर्भ में जन्म होना बहुत अच्छी बात नहीं है। तो खैर <clears throat> हम अपने कर्मों के अनुसार इस संसार में जन्म होते हैं और इन संसार में हमारा मृत्यु होती है, और जो भी कष्ट मिलती है वो भी हमारा कर्मों के अनुसार है। पिछला किया हुआ कर्म का ही फल हमको प्राप्त हो जाती है। और ये सुनीति जो है अपने पुत्र ध्रुव को यही उपदेश दे रही है, बेटा किसी को निंदा नहीं करनी चाहिए। आपको आज अगर किसी ने निंदा किया, यानी तू पिछले किसी को निंदा किया था, उसके बदले में तेरे को निंदा मिली है। और दूसरी बात है, तेरे माँ सौतन माँ तो कोई निंदा करी नहीं है, तेरे को तो ठीक ही बोली है उसने, भजन करने बोल रही है। तो इसलिए बेटा तू जा, तू जाके भगवान को प्राप्त कर जा, मेरा आशीर्वाद है। तो खैर ध्रुव घर से निकले, घर से निकलकर ध्रुव महाराज चलते गए, चलते गए, चलते गए। नारद जी को पता चला उत्तानपाद का लड़का निकला घर से, किसके लिए? तप करने के लिए, भगवत प्राप्ति करने के लिए। तब नारद जी बीच रास्ते में रोक दिए, बोले बेटा तू उत्तानपाद का लड़का है ना? बोले हाँ जी महाराज। कहाँ जा रहा है? महाराज मैं जा रहा हूँ, भगवान को प्राप्त करना है मुझे। भगवान को तो प्राप्त करेगा? हंसने लगे नारद जी। बोले बेटा ये कोई उम्र है तेरा भगवान प्राप्त करने के लिए? तेरा उम्र कितना हुआ? महाराज ज्यादा नहीं, पांच साल हुआ। पांच साल में कोई भजन करना है तेरे को? बुढ़ापे में भजन होती है। क्या नारद जी ऐसा नहीं बोले, हम लोग कहते हैं ऐसा, बुढ़ापे में भजन होती है, जब आंख को दिखाई नहीं देगा तब जाएंगे बांके बिहारी का दर्शन करने, जब कान को सुनाई नहीं देगा तब भागवत कथा में चलेंगे, है कि नहीं है? जब हाथ पैर काम करना बंद कर देंगे, जवाब देने लगेंगे, तब हम परिक्रमा लगाएंगे गोवर्धन का, है ना? ये ये लोग सोचते हैं भक्ति यानी बुढ़ापे का काम है, और बाकी जो संसारी मजा मस्ती ये जवानी में कर लेनी चाहिए। कोई कोई तो यहां तक कहते खाओ पियो मजा करो, कौन देखा, ऐसे नहीं कहते लोग, बड़ा दुर्भागा है वो लोग। तो भक्तों ये भक्ति बुढ़ापे के काम नहीं है। ऐसे होता तो सुनीति रोक देती, ध्रुव को सुनीति खुद ही रोक देती, बेटा अभी तू खेल जा, ये सब छोटे बात को, छोटा मोटा बात को आप ज्यादा टेंशन मत ले, तू जा। नहीं, सुनीति ने सीरियसली बोली, बेटा तू भगवान को प्राप्त करने चला जा, और भगवान ही जो है तेरा इच्छा पूरा कर सकते हैं, और कोई नहीं है इस संसार में, मैं भी कुछ नहीं कर सकती हूं।
तब जाके ध्रुव निकले। तब नारद जी पहुंच के कहते हैं, ध्रुव ना जाओ, चलो चलो मैं जा रहा हूं पिताजी के पास, चलो चलो। नहीं महाराज, अगर कोई अच्छा सलाह देना है भगवत प्राप्ति के लिए बतलाओ, नहीं तो आप जाइए, आप अपने रास्ते में निकले, हम अपने रास्ते में जाते हैं। मैं तो घर से सोच के निकला हूं, प्रण लेके निकला हूं, मुझे भगवान को प्राप्त करना है, बस अब जब तक भगवान नहीं मिलेंगे तब तक मैं मेरा प्रयास करूंगा। ध्रुव जी अटल एकदम दृढ़ संकल्पबद्ध करके आए थे घर से कि मुझे भगवान को मिलना है। मिलना क्यों था? अब ये बतलाते हैं ध्रुव जी यहां पर नारद जी को, महाराज जी पता है मुझे क्या चाहिए? मुझे ऐसा साम्राज्य चाहिए जो ब्रह्मा तक दुर्लभ है, ब्रह्मा को भी नहीं मिला होगा ऐसा साम्राज्य मुझे चाहिए। मेरे पिता, मेरे पिता के पिता, मेरे पिता के पिता, मनु के पुत्र कौन हुए? उत्तानपाद। और मनु किन के पुत्र हुए? ब्रह्मा पुत्र है। तो यानी मेरे दादा और परदादा को भी ऐसा साम्राज्य नहीं मिला होगा, ऐसा मुझे साम्राज्य चाहिए। अच्छा, बड़ा लक्ष्य तो तगड़ा है, वो निकल निकला है घर से, वो नहीं, बड़ा राज्य चाहिए उनको। तो नारद जी को बोले इसको प्राप्त करने, क्योंकि ना मुझे माँ ने बोला तेरे को अगर इतना बड़ा तेरा टारगेट है, लक्ष्य है, तेरे को तो भगवान ही दे सकते हैं और कोई नहीं दे सकता है। अब भगवान को मुझे मिलना है, आप उपाय बतलाइए भगवान कैसे मिल सकते हैं, कोई उपाय है तो बतलाइए हमें। नारद जी थोड़ा सा प्रयास किए इसको डाइवर्ट करने के लिए, थोड़ा रास्ता भटक भटकाने के लिए, मगर ध्रुव जी अटल थे, वो नहीं मान रहे थे नारद जी की बात। बोले महाराज आपकी बात बिल्कुल पल्ले ही नहीं पड़ रहा है, मेरे सौतन माँ ने मुझे जो बागबाणा मारी है ना मेरे हृदय में, उसमें टिकी नहीं रहा आपका ज्ञान। बहुत सुंदर ज्ञान दे रहे हो महाराज जी, मुझे क्षमा करना, मैं आपकी बात को स्वीकार नहीं कर पा रहा हूं, क्योंकि ना मेरे हृदय में ना आघात लगी हुई है। अब तो मेरा एक ही टारगेट है भगवत प्राप्ति करना। और क्यों मैं बतला दिया आपका कारण, बस मुझे बड़ा साम्राज्य चाहिए। मैं बतला दूं मेरा सौतन माँ को कि देखो मेरे पास कितना बड़ा राज्य है, आपने मुझे मना कर रही थी पिताजी की गोद में जाने के। नारद जी बोले वाह भाई, भले ही वो किसी भी विचार से न भगवान को मिलना चाह रहा है। भगवान गीता में कहते हैं चतुर्विधा भजते माम जनाम सुकृतिना अर्जुन आर्तो जिज्ञासु आर्तो अर्थार्थी जिज्ञासु ज्ञानी च भरतस्रभ। बोले अर्जुन, चार प्रकार के लोग मेरे पास आते हैं, वो लोग स्वीकृतिवान हैं। स्वीकृति यानी पता है क्या है? मैं उनको कृपा करता हूं, कभी ना कभी वो भक्त बन जाएंगे। चार प्रकार के लोग मेरे पास आते हैं। कौन कौन प्रभु? पहले कहते हैं आर्त, दुखी व्यक्ति मेरे पास आता है, अपना दुख के कारण और कहीं नहीं जाता, मेरे पास आता है। खैर इस संसार में कई आश्रय है, आश्रय कम है, बच्चा को दुख हुआ तो पिता के पास जा सकता है, है कि नहीं है? और कुछ है तो डॉक्टर के पास जा सकता है, कोई और किसी को मिल सकता है, प्राइम मिनिस्टर तक मिल सकता है अगर कष्ट कुछ हो तो। संसार में कहीं आश्रय है, मगर इतना सारा आश्रय को ठुकरा कर कभी कभी आर्त मेरे पास आता है दुखी। किसके लिए? बस मेरे शरण में आके बोलता है, हे भगवान, हे जगन्नाथ ना, हे नाथ, हे जगत के नाथ, हे अनादिनाथ, प्लीज कृपा करके मेरे जीवन में ये दुख को हटा दीजिए, प्लीज। जगन्नाथ जी सोचते हैं मेरे द्वार पे आया है, खाली कैसे छोड़ दूं इसको? भगवान इतने निर्दयी नहीं है हमारे जैसे, वो इतना क्या कहते हैं उसको, आम, चीटर नहीं है या धोखेबाज नहीं है ठाकुर जी। भगवान के शरण में अगर कोई आता है, भगवान किसी को ठुकरा दिया, आज तक ऐसा एक उदाहरण नहीं है। एक उदाहरण है, भगवान एक जन को ठुकरा दिया, बाकी भगवान ने अपने पूरा समय पर लीला में कभी किसी को ठुकराए नहीं। कोई उनके शरण में आए और उनको शरण नहीं दिए, ऐसा हो नहीं सकता। भगवान का एक वचनबद्ध है वो, अगर मेरे शरण में कोई आता है तो मैं उसको शरण दे बिना रह नहीं सकता हूं। यहां तक कि अगर मेरे पास कुछ नहीं है तो मैं मेरा राज्य दे दूंगा। ये भगवान है, यह हमारे प्रभु है। प्रभु प्रभु बाद में बात करो, नहीं तो आप साइड में जाके बात करो। हाँ, आप कुछ भी बात करना उधर, यहाँ डिस्टर्ब मत। प्रभु साइलेंट बैठ जाओ, बैठ जाओ, हाँ बैठ जाओ, बैठ जाओ। जो बात करेंगे मैं सोच के आया उनको व्यास आसन में बिठा के मैं नीचे बैठूंगा, उनको कथा कहना पड़ेगा। तो ये है भगवान। जब विभीषण जी को राज्य से बहिष्कृत कर, कर दिया गया, रावण ने बाहर निकाल दिया, तू नालायक है, मेरे शत्रु का आराधना कर रहा है, निकल जा मेरे राज्य से। विभीषण बेचारे क्या करे, निकले राज्य से, लंका से बहिष्कृत कर दिया गया। विभीषण सोचे कि एक ही आश्रय इस संसार में प्रभु रामचंद्र। राम के चरणों में आके गिरे। जब आ रहे थे दूर से देखकर लक्ष्मण जी क्रोधित हो रहे थे, सुग्रीव क्रोधित हो रहे थे, ये तो शत्रु का भाई है, शायद कुछ युद्ध करने आ रहा होगा, कुछ क्षति पहुंचाने आ रहा होगा। प्रभु रामचंद्र बोलते रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ। हनुमान जी कहते हैं प्रभु ये पूरा लंका में मैं जब गया था ये अकेला ही भक्त है आपका, बाकी लंका में कोई राम नाम, यही राम नाम ले रहा था, तो कुछ अच्छा की चीज के लिए आया होगा। प्रभु रामचंद्र सबको रोके, रुकिए उनका आने दो। और नजदीक आए, आकर भगवान के चरणों में गिर गए रोते हुए। प्रभु उठा के बोले उठी उठी लंकेश उठी, क्या हुआ? उनको क्या बोल रहे हैं, हे लंकेश उठी, उनका लंका का अधिपति उसी समय दे दिए, सिर्फ चरणों में गिरते लंका का राज्य उनको दे दिया गया। तब वो किसी ने मान लो प्रसंग करे, प्रभु लंका का, लंका का राजा तो रावण है, आप इनको कैसे दे दिया? बोले रावण को बद्ध करके उनको मैं लंका दूंगा, मैं प्रॉमिस कर रहा हूं, ये रावण को मारूंगा, लंका में विभीषण को दूंगा, ये मेरा प्रॉमिस है, क्योंकि मैं इनको बोल दिया हूं लंकेश करके। तो किसी ने बोला प्रभु अगर कल आके रावण आपका शरण ले लेगा तब क्या करोगे?
ओ, तब तो मैं मेरा अयोध्या रावण को दे दूंगा। क्या करूंगा? मैं मेरा अयोध्या रावण को दे दूंगा, मगर प्राण चला जाए मगर वचन ना जाए, ये मेरा प्रतिज्ञा है। ये है प्रभु रामचंद्र, ये हमारे प्रभु है। कोई शरण में आया भगवान उसको ठुकरा दिया, ऐसे हो ही नहीं सकता। मगर एक समय ऐसे हुआ, दुर्वासा जी की, दुर्वासा जी ने जब एक अपराध किया, किन के चरणों में? अम्बरीश जी के चरणों में, चक्रवर्ती सम्राट अम्बरीश जी के चरणों में। भागवत में नवा स्कंद में वर्णन करते हैं सुखदेव जी, अम्बरीश जी चक्रवर्ती सम्राट थे। और जब वो एकादशी व्रत निर्जला रखे हुए थे एक साल से, तो उनके घर पे अतिथि के रूप में आ गए दुर्वासा जी। तो बारस के दिन यानी द्वादशी के दिन था, अभी इनको व्रत तोड़ना था जल लेकर, ठीक है, एकादशी एक साल से निर्जला किए थे, जल लेना था। तो उतने में महात्मा जी पधार गए। देखे महात्मा हमारे घर पे आए, बड़ा प्रसन्न हो गए, ये तो बहुत उत्तम है। महात्मा जी महाराज आप आए तो हमारे घर पे आप द्वादशी का भोजन लेके जाएंगे। बोले बहुत बढ़िया, लेंगे, थोड़ा स्नान इत्यादि करके आके फिर लेंगे। स्नान करने गए, अब पारण का समय निकल रहा था। ग्यारस के नेक्स्ट दिन एक समय होती है, उस समय में हमको व्रत को तोड़ना होता है, नहीं तोड़ेंगे तो हमको एक ग्यारस का फल नहीं मिलती है। जैसे आज ग्यारस है ना, कल एक समय होगी, उस समय में आपको व्रत को तोड़ना है कुछ अर्नर लेके, नहीं तो आपको ग्यारस का फल नहीं मिलेगी। कितना लोग को ये नहीं पता था, कितना लोग को ये चीज़ नहीं पता था, काफ़ी लोग को नहीं पता होगा। यस, कुछ लोग पिछले कथा में आए होंगे तो उनको पता होगा, हम नहीं बतलाए थे। ग्यारस के नेक्स्ट दिन, बारस के दिन एक समय होता है, एक दो तीन घंटे का अब होता है। हर हर द्वादशी में अलग अलग समय है, उस समय में आपको व्रत को तोड़ना होगा, नहीं तो आपको एकादशी व्रत में एक फल भी नहीं मिलेगा, वो व्रत गया आपका, समझ रहे हैं? तो इसलिए बारस करने के लिए आप व्रत को तोड़ने का जरूरी है, ठीक है जी, एकादशी करने के लिए। तो अभी व्रत तोड़ने का टाइम निकलते जा रहा है, कुछ दो पाँच मिनट रह गया, महात्मा जी स्नान करने गए, आए नहीं है। अब अतिथि घर पे ये कैसे कुछ कर भोजन कर सकते हैं? तो उनकी राजसभा में कुछ महात्मा थे, ऋषि मुनि थे, राजपुरोहितों को बुला के बोले क्या करूं, संकट में हूं, ये बड़ा दुविधा में फंस गया। महात्मा जी को बुला लिया भोजन करने, उनके बिना मैं खा नहीं सकता हूं, और पारण नहीं करूंगा, एक साल का व्रत मेरा नष्ट हो जाएगा, क्या किया जाए? तो संतों ने कहा कि महाराज एक काम करो, आप जल का एक बूंद ले लेना। क्या करना? एक बूंद जल को खाना नहीं कहा जाएगा, आपका व्रत टूट जाएगी, आपने निर्जला कर रखा है, और आपका व्रत तो टूटेगा, आपको खाने का नहीं कहा, इसे खाने में नहीं जाएगा, और इससे कोई अपराध नहीं होगा अतिथि के प्रति। बोले पक्का ना? हाँ जी। जैसे ही संत लोग बोले वैसे उन्होंने एक बूंद जल लेके अपना व्रत को तोड़ दिया। अब आए दुर्वासा जी, दुर्वासा जी आके बोले पारण का टाइम तो निकल गया, ये राजा पारण किया कि नहीं किया?
उन्होंने ध्यान में बैठे, ये ये चेक करने के लिए कि ये पारण किया है या नहीं किया है महात्मा जी। तो उनको बस इतना पता लगा लिया कि इसने पारण कर लिया है। क्या पता लगा लिया? अच्छा, पारण कैसे किया, क्या खाया की पिया की, वो नहीं देखा, बस इतना पता लगा दिया इसने पारण कर चुका है। बड़ा संत थे, हाँ, तपस्वी ब्राह्मण थे। बस आग बबूला होके क्रोध के कारण होंठ फड़फड़ाया, आंख लाल लाल हो गया, शरीर कांपने लगा। बोले दुष्ट राजा, अरे कुलांगार कहीं का, इतना तू मुझे अतिथि के रूप में घर पे बुलाकर तू खा लिया। तुरंत क्रोध के कारण अपनी जटा को तोड़े और तोड़ के जमीन में पटकाए गुस्से से। तो वहां से एक राक्षस पैदा हो गया, उसका नाम था कृत्या। क्या था? कृत्या उत्पन्न हो। बड़े क्रोध में थे दुर्वासा जी। और अम्बरीश जी का क्या स्थिति था? वो हाथ जोड़ के खड़े थे। अम्बरीश जी इतने महान भक्त थे, वो थोड़ा सा भी अपना सफाई नहीं दे रहे थे कि महाराज मैं जल ही पिया हूं, एक बूंद ही लिया हूं, कुछ नहीं बोल रहे थे। बस भगवान को स्मरण करके जोड़े हाथ जोड़े। एक महात्मा क्रोध हो गया मेरे वजह से, वो सोच रहे थे मेरे वजह से क्रोधित हो गए, मुझे नहीं करना चाहिए था, जल शायद नहीं लेना चाहिए, सोच ही रहे थे। तब तक राक्षस उत्पन्न हो गया और दुर्वासा बोले कि इसको वध करो तुरंत, ये दुष्ट ने मुझे अपमान किया घर पे बुलाकर। वो राक्षस जैसे दौड़ गया मारने के लिए, वैसे ही पता नहीं सुदर्शन कहाँ थे, तुरंत आके वो राक्षस का गला काट दिया। सुदर्शन गला काट दिया। सुदर्शन जी 24 इंटू सेवन, 24 घंटा सातों दिन अपनी भक्तों के पास में सुरक्षा प्रदान करने खड़े रहते हैं। जब भी संकट आता है वैसे ही वो उनके संकट से निवारण करते हैं। भगवान ने आदेश दे रखा है अपने सुदर्शन को, हे सुदर्शन मेरे शुद्ध भक्त के पास में रहना, जब भी उनके जीवन में कोई संकट आएगा आप आगे पीछे विचार मत करना, पहले गला काटना, बाद में विचार करेंगे। भगवान ने आदेश दे रखा सुदर्शन को। इसलिए जब अम्बरीश महाराज जी को संकट आया तुरंत वो राक्षस का गला काट दिया सुदर्शन। और इतना ही नहीं, राक्षस को तो मारा मारा, अब पीछे पड़ गया दुर्वासा जी का। अब दुर्वासा जी का हालत खराब। सुदर्शन जी जलते हुए, आप पता है सूरज का जो ताप है ना, ये सूरज के पास जो ताप है, ये सुदर्शन जी का एक चिंगारी, वो सूरज का ताप है। तो सुदर्शन जी का ताप कितना होगा एक बार विचार करिए आप। सूरज के पास जो ताप है वो सुदर्शन जी का एक चिंगारी मात्र है, वही सूरज का ताप है। तो सुदर्शन जी कितनी ज्वाला होगा उनका, कितना प्रखर होगा। वो सुदर्शन जी किनके पीछे पड़ गया? दुर्वासा महात्मा ब्राह्मण के पीछे। और ये ब्राह्मण हाय हाय करते हुए, डरते हुए, चिल्लाते हुए दौड़ते गए, कहाँ करो, मार देगा काट देगा, दौड़ते गए और पीछे जलाते हुए सुदर्शन जी दौड़ते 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 इंद्र के पास, इंद्र कुछ करो, क्या हो गया महाराज? बोले कि सुदर्शन, बोले महाराज निकलो पहले यहां से, ये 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 इस रास्ते से बाहर निकलो, नहीं तो वो मुझे भी काट देगा। सुदर्शन जी के साथ पंगे लें ना, दौड़े वहां से, अरे स्वर्गलोक में कोई आश्रय नहीं दिया, दौड़ते दौड़ते ब्रह्मलोक गए। समझ रहे हैं माता जी? एक बार दोनों हाथ ऊपर करके एक बार महामंत्र बोलो, नींद सब चला जाएगा। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। मैं प्रसंग कुछ और बोल रहा था, कुछ और प्रसंग बीच में आ गया, ये मेरा गलती नहीं है, वो तो ध्रुव जी के प्रसंग में आ गया अमरीश जी। खैर चलो, दोनों प्रसंग आज करेंगे पूर्ण, ठीक है जी? करें कि नहीं करें? दोनों पूर्ण करेंगे, हंड्रेड परसेंट करेंगे। शॉर्टकट में थोड़ा कंप्रेस करके करेंगे, संभव नहीं है फिर भी प्रयास करेंगे। तो भक्त हुआ क्या, ब्रह्मा जी के पास दौड़ गए, बोले महाराज रक्षा करो, रक्षा करो, पिताजी रक्षा करिए, पिता है। क्या हो गया ध्रुव दुर्वासा जी? बोले महाराज देखिए पिताजी पीछे पड़ा हुआ है। कौन? सुदर्शन। सुदर्शन निकलो यहां से पहले, मुझे काट डालेगा सुदर्शन। ना ना कुछ तो गड़बड़ किया तूने, निकला यहां से। बेचारा ब्रह्मा ने ठुकरा दिए, कहाँ जाऊं? दौड़ते हुए कैलाश में भागे, कैलाश में शिव जी के चरणों में गिरे। महादेव जी प्लीज प्लीज मुझे आश्रय दीजिए, मुझे रक्षा करिए। बोले कि क्या हो गया? सुदर्शन जी पीछे। सुदर्शन जी एक काम करो, यहां से निकलो, ये रास्ता है बाहर जाने का। कोई आश्रय नहीं दिया, सच में नहीं आश्रय दिए। भागवत में सुखदेव जी वर्णन कर रहे हैं, अद्भुत वर्णन है। बोले कि कोई आश्रय नहीं दे रहे हैं उनको। बोले सुदर्शन जी से आपको बचा पाएंगे हम लोग? ना भाई ना ना, संभव नहीं, निकलो। क्या करूं महादेव जी, उपाय तो बताओ, मर जाऊंगा मैं। बोले एक काम करो, सुदर्शन जिनका उनके पास जाओ। भाई सुदर्शन है जिनका उनके पास, उनके शरण में जाओगे हो सकता है वो रक्षा कर दे। हरि के पास आना, हाँ दौड़ गए हरि के पास, वैकुंठ लोक में गए। भगवान श्री हरि वहां पर विष्णु अनंत शेष में सोए हुए थे। तुरंत जाके उनको प्रणाम किए, बोले प्रभु प्रभु प्लीज रक्षा करिए, हे भगवान प्लीज प्लीज मुझे रक्षा करिए, मैं बड़ा संकट में हूं। बोले क्या हुआ सर? आपकी सुदर्शन मुझे जला रहे, प्लीज मुझे रक्षा करिए, आश्रय दीजिए, बचाइए इससे। भगवान दोनों हाथ उठ, उठा लिए, बोले कि रॉन्ग नंबर, गलत जगह पे आ गए। बोले क्या बोल रहे हो? बोले यस, मैं कुछ नहीं कर सकता। क्यों प्रभु, ये आपका सुदर्शन है, आप चाहोगे तो उनको रोक सकते हो। बोले नहीं, मेरे अधीन में नहीं है वो। क्यों आप, आपके अधीन में क्यों नहीं है सुदर्शन? बोले कि मैं खुद मेरे अधीन में नहीं हूं। मतलब? बोले कि मैं दूसरे के पराधीन में हूं, मैं किसी का नौकर हूं। बोले किसका? मेरे भक्तों का, मेरे भक्तों का मैं नौकर हूं। अहम भक्त पराधीन ना वा स्वतंत्र द्विज, कहते हैं श्लोक में। बोले हे ब्राह्मण देवता, मैं अहम भक्त पराधीन हूं, मैं भक्तों के अधीन में हूं। भक्त मुझे खरीद लिए हैं। कैसे? भक्ति से। भक्ति से मुझे खरीद चुके हो लोग। ना स्वतंत्र ही द्विज, अरे ब्राह्मण मेरा अपना कोई स्वतंत्रता नहीं रह गई है। भगवान ये संसार में कहीं पर, कहीं पर भी जहां आश्रय कहीं नहीं मिलती है, तब आप आश्रय देते हो, आप आश्रय दाता हो इस संसार में। आप ही अगर आश्रय नहीं दोगे, हाथ उठा लोगे, तो फिर गति क्या होगी हम लोग का?
भगवान आप तो बहुत दयालु है, बहुत कृपालु है, आपको दयामय कहा गया है, इतने दयावान है, कृपा करके मेरे ऊपर दया तो दिखाइए। बोले कि दया कहां से प्रकट होता है बेटा? बोले हृदय में। बोले कि मेरा हृदय जल चुका है। कैसे? क्योंकि ना मेरा हृदय कौन है पता है? साधु नाम हृदयम मह्यम। साधु मेरा हृदय है, साधु मेरे हृदय में नहीं है, उस हृदय को तूने जला दिया है, इसलिए जहां से ये दया प्रकट होता है वो जल चुका है, इसलिए दया कर नहीं पाऊंगा। सब तर्क को काट दिया भगवान ने दुर्वासा जी को, कुछ नहीं कर सकता। फिर बोले कि कुछ तो उपाय होगा, कुछ तो बोलिए, सुदर्शन काट देगा, प्लीज बताइए, मेरे पास टाइम नहीं है। बोले कि एक काम करो, हो सकता है तो आप जाकर अम्बरीश जी के चरणों में गिरो, हो सकता है शायद वो आपको माफ कर दे तो सुदर्शन शायद ठंडे हो जाए। बोले बाप रे बाप, प्रभु समझ में आया आपके भक्तों का महिमा क्या है, आज पता चला। दौड़े, बोले कि यहाँ टाइम वेस्ट करना ठीक नहीं है। बोले प्रभु आप सोए रहो, मैं जा रहा हूं। निकले वहां से, बोले गलत न जगह पे आ गए। दौड़े, दौड़ के वापस कहां गए? एक साल तक दौड़े थे, बताओ कितने साल? एक साल दौड़े, द्वार द्वार भटके, कोई आश्रय नहीं दिया। अंत में दुर्वासा जी ने वापस कहां पर आए? अम्बरीश जी के चरणों में गिरे। बोले अम्बरीश जी प्लीज मुझे रक्षा करो। और अम्बरीश जी एक साल तक तो खड़े थे हाथ जोड़ के, कब दुर्वासा जी आएंगे उनको भोजन खिला के मैं भोजन खाऊंगा। आ हा हा हा, क्या भक्त है, अद्भुत है। ये है हमारे महान भक्तों के चरित्र। अम्बरीश जी खड़े हैं एक साल तक, ना जल लिए एक बूंद, ना कोई आहार, आहार लिए ना। बोले कि दुर्वासा जी के चरणों में उन्होंने अपराध किया। वो सोच रहे हैं मेरे वजह से बेचारा ब्राह्मण कहाँ कहाँ भटकता होगा, क्या किया होगा पता नहीं, बड़ा चिंता में थे सुदर्शन, क्या किया होगा महात्मा जी को। कोई खबर भी अभी तक व्हाट्सएप भी मैसेज नहीं आया क्या हुआ है उनका, बिल्कुल नहीं, बड़े चिंता में थे। भक्त अंततोगत्वा दुर्वासा जी आके जब चरणों में गिरे, बोले महाराज आप क्या करते, उठिए उठिए। उनको उठाए, बोले प्लीज रक्षा करो, प्लीज प्लीज मुझे रक्षा करिए। तब तुरंत सुदर्शन जी, अभी काटने ही वाला था, बिल्कुल सुदर्शन गला उड़ाने वाला था, सुदर्शन करोगे, सुदर्शन जी एक मिनट रुक जाओ। सुदर्शन जी रुक गए। भक्तों के अधीन में भगवान है तो उनका अस्त्र किसके अधीन में रहेगा? वो भी भक्तों के अधीन। सुदर्शन जी को रोक दिए, बोले हे सुदर्शन जी, क्या प्रार्थना की होंगे पता है? अद्भुत प्रार्थना है अम्बरीश जी का। कहते हैं सुदर्शन जी, अगर मेरा जीवन भर में मैंने कुछ भक्ति किया होगा ठाकुर जी का, मैं सारा मेरा भक्ति को दाव पे लगा के मैं निवेदन करता हूं, ये महात्मा को छोड़ दो, आप कुछ मत करो। आ हा हा, क्या भक्ति है, क्या भक्त है, देखिए अद्भुत। कहते हैं मेरा पूरा भक्ति दाव पे लगा रहा हूं मैं, बस आप इस महात्मा जी को कुछ मत करना, मेरा ये निवेदन है। सुदर्शन जी ठंडे हो गए, ये क्या मांग रहे हो, भक्ति को दाव पे लगा दिया आपने। सुदर्शन जी बिल्कुल ठंडे हो गए। सुदर्शन जी का बहुत महिमा गान करते हुए निवेदन किया, सुदर्शन साइड हो गए, चले गए। तब दुर्वासा जी कहते हैं कि ओहो हो, आज पता चला मुझे भगवत भक्तों का क्या महिमा है। <clears throat> ओहो हो, इतने महान है, अब पता चला भगवान से भी बड़ा भक्त है, आज मुझे पता चला ये बात।
यस, ये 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 घटना लिखा गई है। सुखदेव जी को कहते हैं ये ये चरित्र को, अद्भुत चरित्र है ये, जहां भगवान को भी बड़े हो गए भक्त। इसलिए अगर पूछा जाए भक्त बड़े हैं या भगवान, क्या उत्तर होगा? भक्त बड़े हैं। क्यों? भगवान भक्तों के अधीन में रहते हैं। अगर नहीं होते क्या अर्जुन की रथ हाँकते ठाकुर जी? आपको क्या लगता है रथ हाँकते? ना। ये हमारे प्रभु, वो अपनी स्थिति को नहीं देखते हैं मैं भगवान हूं, अपना कोई अहंकार नहीं भगवान का कि मैं भगवान हूं, मैं क्यों रथ हाँकूं आपका? ना, वो तो स्वीकार है खुशी खुशी से। मैं, अरे ऐसा अवसर अर्जुन का रथ हाँकने का मिल रहा है, अठारह दिन तक हाँकूंगा, वाह कमाल हो गया, ऐसा अवसर मिला भक्तों की सेवा करने का। भगवान हमेशा तत्पर रहते हैं कैसे मैं भक्तों को प्रसन्न करूं, कैसे भक्त मेरे खुश हो जाए मेरे मेरे सेवा से, और भक्त हमेशा तत्पर रहते कैसे भगवान खुश हो जाए मेरे सेवा से। यही भक्त और भगवान का संबंध है आपस में। आहा, तब दुर्वासा जी को बिठाकर खिलाए, बेचारे एक साल से भूखे थे। खिलाने के बाद फिर अम्बरीश जी ने भोजन करा भक्तों। तो यह है भक्ति और भक्त का प्रभाव। तो ध्रुव महाराज जी को ये प्रयास कर रहे थे भटकाने के लिए नारद जी, मगर ध्रुव जी बिल्कुल हाँ एकदम वो अपने लक्ष्य में पक्के थे। बोले ना ना महाराज, मुझे तो चाहिए भगवान से मिलना है, कुछ उपाय बतलाओ कैसे मिलना है। नारद जी बोले कि बड़ा दृढ़ संकल्प है, हाँ, इसने संकल्प लिया। और इसलिए कहते हैं भक्ति में हमारा संकल्प बहुत महत्वपूर्ण है। उसको कहते हैं उत्साह निश्चया धैर्य। क्या क्या उत्साह चाहिए पहले तो। भक्ति में बिना उत्साह का भक्ति कर पाओगे? और इस संसार में निरुत्साहित करने वाले खूब लोग मिलेंगे। अरे क्या ये, अरे मयंका जी अपनी बच्ची को पागल बना दिया, तिलक चोकरी लेके घूम रही है, क्या कर दी तू इसको। निरुत्साहित करने वाले खूब मिलेंगे आपको। अरे माता जी ये क्या कर रहे हो, ये ये एज ही तेरा भजन करने का, कथा सुनने का, बढ़िया बढ़िया सीरियल आ रहा है, पिक्चर आ रहा है, ये क्या कर रहे हैं। निरुत्साहित करने वाले खूब मिलेंगे। कोई एक व्यक्ति आपको मिल जाए बहुत बढ़िया कर रहे हो, जब कर रहे हो आप खूब करो, कोई नहीं मिलेंगे। परिवार वाले रोक देंगे आपको, अरे भगवती लाल जी पागल हो गए, ये कोई जब उम्र है आपका कथा करवाने का, है कि नहीं है? निरुत्साहित करते हैं लोग। सिर्फ उत्साहित साधु लोग करते रहते हैं भक्ति में आगे बढ़ने का। तो उत्साह कैसे आएगी? उत्साहित संतों की संग में रहेंगे जब, तो हमको उत्साह आता रहेगा। और उत्साह सिर्फ उत्साह से काम नहीं चलेगा, क्या चाहिए उसके बाद? निश्चय पक्का होना चाहिए, दृढ़ संकल्प कि नहीं मुझे करना है। कहा गया कथा में सुना हमने कि नाम जप करनी है कलयुग में, तो करना है, ये निश्चित करनी है, कोई परिस्थिति आ जाए करना है।
और धैर्य भी होना चाहिए, धैर्य भी नहीं तो वो निश्चय डबाडोल हो जाएगी। तो संकल्पबद्ध होकर ध्रुव जी आए थे। नारद जी ने बहुत प्रयास किए इनको भटकाने के लिए, वो तो परीक्षा कर रहे थे शिष्य का। ध्रुव जी बोले गुरुदेव कुछ उपाय बतलाइए। तब जाके नारद जी कहते हैं बेटा मैं बहुत प्रसन्न हूं तेरे संकल्प से, चलो कोई बात नहीं है, मेरा आशीर्वाद है तेरे को। उनके हाथ फहराते हुए सिर पे बोले बेटा एक मंत्र देता हूं, ये मंत्र तू जप कर, हंड्रेड परसेंट भगवान तेरे को मिलेंगे। उनको एक मंत्र दे दिया गया और सतयुग था, इसलिए सतयुग का मंत्र जो था ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। तो इस मंत्र को नारद जी ने देकर नारद जी कहते हैं कि हे प्रहलाद, इस मंत्र को रोजाना जप करना, निरंतर जप करना, और साथों साथ कहाँ जाना, वृंदावन में यमुना के तट पे, वहां पर <clears throat> कौन सा वन था वो, मधुवन, यस, मधुवन में जाकर मधुवन के तट पर बैठकर आप भगवान का नाम भजन करना। और बेटा यमुना बड़े पवित्र नदी है, यमुना कालिंदी में दिन में तीन बार स्नान करना। कितनी बार? तीन बार स्नान करना चाहिए, एटलीस्ट दो बार तो करनी ही चाहिए, कम से कम एक बार तो कर लिया करो। कितने बार? एक बार तो कर ही लेना चाहिए स्नान, है कि नहीं है? हम्म एक <clears throat> चलो बताता नहीं हूँ, आप लोग हंसोगे और कैमरे के सामने ठीक भी नहीं है। तो विदेश में ऐसे नहीं होता है, वो लोग स्नान करते हैं दस दिन पंद्रह दिन में एक बार, हाँ, बाकी दिन उनका ऐसे ही चलता है गाड़ी। तो हमारे भारत में ऐसे नहीं होना चाहिए, विदेशों को देख के एटलीस्ट स्नान करना चाहिए। कब? जब शौच करने जाते हैं स्नान होना चाहिए, बिल्कुल स्नान करनी चाहिए हमको, है ना। और सिर्फ जल से स्नान नहीं, जल के साथ साथ मंत्र स्नान होना चाहिए। जल आपके बाहर शरीर को स्वच्छ कर सकता है, मगर हृदय को कौन स्वच्छ करेगा? मंत्र। इसलिए स्नान करते समय भगवान के नामों को उच्चारण करो, ओम केशवाय नमो, नारायणाय नमो, माधवाय नमो, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, नाम लेते रहना चाहिए स्नान करते समय। पानी डालो और भगवान का नाम लो, तो अंदरूनी भी आपका साफ होगी, है कि नहीं? हमारे हृदय के अंदर साफ करने का कोई, कोई साबुन नहीं आया है। कोई साबुन है? ले वो, ये लॉक से ये स्पेशल साबुन आया है, ओनली बीस रुपए में, ये आपकी हृदय के अंदर का कचरा को साफ कर देगा। ऐसा कोई साबुन है? बाहर से आपको कहीं साबुन आ जाएंगे साफ करने के लिए शरीर को, मगर आपके हृदय को साफ करने के लिए एक मेडिसिन नहीं है, एक साबुन नहीं है, एक डिटर्जेंट नहीं है। है क्या? मगर हृदय में कचरा है कि नहीं है? कितनी कचरा है?
मापने जाएंगे तो कितने किलो होगा? वो किले के अनुसार नहीं है, मगर बिल्कुल भरा हुआ है। हृदय भरा हुआ है अनर्थों में, कचड़ों में, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य, ईर्ष्या, द्वेष, बाप रे बाप पूछो नो कितना भरा हुआ है हृदय में, है ना। बाहर से तो हम लोग बड़ा स्मार्ट दिखते हैं, बड़ा सुंदर, फर्स्ट क्लास सज दस के आ जाते हैं, मगर अंदर क्या क्या चलता है हमें ही पता है, है ना। अंदर क्या चलता है, अगर कोई ऐसा कोई मशीन आता, पता चल जाता आपके अंदर चल क्या रहा है मेरे बारे में, तो बहुत गड़बड़ हो जाता ना। अच्छा है अभी तक कोई मशीन नहीं निकला ऐसा पता लगाने के लिए हृदय में चल के आ रहा है इसका। बाहर से तो हम बोलते हैं I love you, मैं बहुत प्रेम करता हूँ आपको, बहुत बहुत प्रेम करता हूँ, हृदय में तेरे को छोड़ूंगा नहीं, अंदर चलता रहता है एकदम, <clears throat> है कि नहीं है, समझ रहे ना? ऐसा है हमारा, बहुत कपटता है। कोई आगे बढ़ जाता है तो बड़ा ईर्ष्या होता है, है कि नहीं है? कोई नीचे गिर जाता है तो बड़ा खुशी होती है। हाँ, बड़ा ईर्ष्या है हमारे हृदय में। और थोड़ी थोड़ी बातों में क्रोध करते हैं। काम कितना इच्छा है हमारे हृदय में, जितना समुद्र में लहरें हैं उतना हमारे हृदय में इच्छा है। लहरें कभी समाप्त नहीं होगी, इच्छा कभी समाप्त नहीं होगी। इतने इच्छी भरा हुआ इच्छा हमारे हृदय में, बाप रे बाप। और इतनी कचरा है हमारे हृदय, इसको साफ करने के लिए कभी विचार करते हैं हम लोग? ना, कोई विचार नहीं करता हृदय कैसे साफ किया जाए। चैतन्य महाप्रभु ने हृदय साफ करने के लिए एक डिटर्जेंट दिए हैं। डिटर्जेंट समझ रहे? बढ़िया सर्फ दिए सर, डिटर्जेंट पाउडर। आप लोग को चाहिए हो, मैं दे सकता हूँ। वो डिटर्जेंट ले जाके अगर आप <clears throat> इस्तेमाल करोगे, आपका हृदय धीरे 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 साफ हो जाएगा। एक दिन हृदय इतना स्वच्छ हो जाएगा, इस हृदय में भगवान दिखने लगेंगे आपको। हाँ, मजाक की बात नहीं है, हम बात ऐसे फेंक नहीं रहे हैं आपको, सच बोल रहे हैं। महाप्रभु ने एक डिटर्जेंट पाउडर दिया है, वो क्या है पता है? चेतो दर्पण मार्जनम भव महदावाग्नि निर्वापणम श्रेयः कैरव चंद्रिका वितरणम विद्यावधू जीवनम आनंदाम्बुधिवर्धनम प्रतिपदम पूर्णामृतास्वादनम सर्वात्मस्नपनम परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम। क्या है वो डिटर्जेंट? श्री कृष्ण संकीर्तनम। भगवान श्री कृष्ण के नाम का कीर्तन जप, ये ऐसा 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 डिटर्जेंट है, ये ये ऐसा साफ करने का वस्तु है। क्या करेगा? चेतो दर्पण मार्जनम। हमारा हृदय हृदय को चैतन्य महाप्रभु ने दर्पण के साथ तुलना की है। किसके साथ? दर्पण, आईना।
अगर कोई आईना में धूल जमा रहेगा, आप अपना चेहरा देख सकते हो? बिल्कुल नहीं देख सकते। देख सकते हो क्या? दिखेगा नहीं, बिल्कुल नहीं दिखेगा। मगर उसको साफ कर दिया जाए तो आप अपना चेहरा को देख सकते हो, है ना? वैसे ही हम अपने आप को नहीं जान पाते अभी। हम अभी क्या सोच रहे हैं? मैं कौन हूं? मैं पुरुष हूं, मैं स्त्री हूं, मैं डॉक्टर हूं, मैं इंजीनियर हूं, मैं ये हूं, तेन हूं, अमक हूं, ढिमका हूं, सब कुछ है हम, मगर हम असलियत में क्या है वो नहीं देख पाते। क्यों? गंदा है आईना, आईना में धूल है इसलिए नहीं दिखता है। समझ रहे हैं ना? जो असली चेहरा वो नहीं दिख रहा है, नकली चेहरा को हम अपना सचली चेहरा मान बैठे। तो क्या है हम फिर असलियत में क्या है? हम स्त्री नहीं है, हम पुरुष नहीं है, हम डॉक्टर इंजीनियर नहीं है, टीचर्स नहीं है, क्या है, कौन है हम? भगवान कहते हैं ममेवांश जीव लोक जीवभूत सनातनम मनः षष्ठानि इंद्रियाणि कर्षति। हाँ हाँ, स्थानि कर्षति। भगवान कहते हैं आप कौन हो? आप मेरे अंश हो। ममेवांश जीव लोको, आप एक अंश है मेरे, और अंश होने के नाते अंश का काम क्या है? पूर्ण का सेवा करना। बेटा का काम क्या है? बाप का सेवा करना, माँ का है ना? ये इसका, ये शरीर कहां से आया है? कौन दिया शरीर? माता पिता ने दिया हमको ये शरीर, राइट? तो शरीर माता पिता दिए, इसलिए शरीर का बिल्कुल कर्तव्य है, ये धर्म है कि माता पिता को सेवा करना है, है ना? आप लोग मानते हो इस बात को, नहीं मानते हो? ये शरीर का काम है, धर्म है कि माता पिता का सेवा करना, राइट? मगर हम भूल चुके हैं इस बात को, माता पिता का सेवा कर, ये भूल चुके हैं। ऐसे ही ये जो जीव है, शरीर का कर्तव्य माता पिता का सेवा करना, आत्मा का कर्तव्य भगवान का सेवा करना। क्यों? ये आत्मा भगवान का अंश है, परमात्मा का अंश है, इसके लिए इसका कार्य है भगवान को प्रसन्न करना, उनका सेवा करना। अगर कोई पुत्र पिताजी को प्रसन्न कर देता है, पिताजी ने सारा जायदाद उसके नाम पे कर देगा, नहीं कर देगा क्या? बस खुश करना जरूरी है बस। अगर नालायक होगा उसको नहीं देगा, बोले कि ये ले जाएगा तो धन को दूसरी गलत जगह पे लगाएगा ये, इसलिए नहीं देता है पिताजी। जो एकदम बात मानता है, पिताजी का सेवा करता है, पिता खुश होके उसको दिल से उसका सारा जायदाद उसके नाम पे करता है, बेटा तेरे नाम पे हो जाए। वैसे हमारे प्रभु आराध्य प्रभु जगन्नाथ प्रभु रामचंद्र कृष्ण है, कैसे हैं? वो चाहते हैं आप मेरे पुत्र होने के नाते मेरा सेवा क्यों नहीं कर रहे हो? इसीलिए पिताजी भी दुखी हैं, बेटा भी दुखी है, है कि नहीं भैया? पिताजी क्यों दुखी है? इसलिए दुखी है, आप उनके पुत्र हो, बाप का, अपना असली बाप का सेवा छोड़ के संसार में सबका सेवा कर रहा है। जो झूठा संबंध बनाकर इस संसार में सबका सेवा कर रहा है, बस उनके बाप की ओर नहीं देख रहा है।
और बेटा क्यों दुखी है? क्योंकि ना अपने बाप को भूला हुआ है। कोई बेटा बाप माँ को भूल के सुखी रह सकता है क्या? आपको लगता है क्या? क्या लगता है आपको? कभी नहीं ना। इस संसार में उसके लाखों रुपया मिल जाए, कहीं फैसिलिटी मिल जाए, मगर माँ तो माँ होती है, बाप तो बाप होता है। जब माँ बाप की शरण में जाता है तब उसको पूर्ण आनंद मिलता है। बेटा अगर छूट गया कहीं बाजार में, कोई छोटा बच्चा आपका मान लो बाजार गया था, आपके हाथ छूट गया, भीड़ में कहीं गुम गया, रो रहा है माँ के लिए, माँ माँ माँ, माँ भी ढूंढ रही है मेरे बेटा बेटा मिल रहा है, बड़ा नहीं मिल रहा है, बहुत भीड़ है। उसको किसी ने बोला बेटा क्यों रो रहा है? माँ मुझे माँ चाहिए। बोले कोई बात नहीं बेटा, इधर आ, बैठ बैठ, चॉकलेट दो, चॉकलेट दो, ये ले बेटा, चॉकलेट। ना मुझे नहीं चाहिए, मुझे माँ चाहिए। क्या चाहिए उस बेटा को? उसका हो सकता है चॉकलेट फेवरेट होगा उसका, तब पर भी चॉकलेट फेंक देगा, मुझे माँ चाहिए। और जब माँ के हाथ मीन्स माँ को मिल जाता है तब उसको लगता है कि मुझे दुनिया मिल गया आज, है ना। जब भटका हुआ पुत्र वापस माँ को, पिताजी को मिल जाता है, उसको आनंद आता है। वो सोचता है कि मेरा संबंध मेरे माता पिता के साथ है, चॉकलेट के साथ नहीं, इस लोगों के साथ में नहीं है। तब उसको उस समय चॉकलेट सब ले लेगा वो। माँ होना चाहिए, माँ के बिना चॉकलेट फीका है उसके सामने। एग्जैक्टली ऐसा ही है। जब तक हम पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान का सेवक नहीं होंगे तब तक संसार में सब कुछ हमको क्या लगेगा? कड़वा ही लगेगा, मीठा नहीं लगेगा। एक बार भगवान का शरण लो, भगवान इस संसार का पूरा संसार आपको देने को तैयार है। बस एक बार शरण तो लीजिए। यस, तो भगवान वेट कर रहे हैं, कब आएंगे मेरे, मेरे संतान मेरे चरणों में, कब आके मेरा सेवा करेंगे। तो खैर भक्तों, <clears throat> ध्रुव महाराज जी, यस, हम ये कह रहे थे, ये श्री श्री कृष्ण संकीर्तनम, ये संकीर्तन यज्ञ कैसा है? ये चेतो दर्पण मार्जनम, ये चित्त रूपी दर्पण को मार्जन करेगा, साफ करेगा। और कोई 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 उपाय नहीं है इस हृदय को साफ करने के लिए। आप देखिए भक्तों का अनुभव है, पहले हम कितना क्रोधित थे, कितना दम्भी थे, कितने ईर्ष्यालु थे, पर आज काफी चेंजेस है। क्यों? हमने नाम जप करते हैं, हम भगवान का पूजा करते हैं, उनको भोग लगा के चढ़ाते हैं, उस प्रसाद को हम पाते हैं। तो इसलिए उनके हृदय में क्या करते हैं, भगवान एक झाड़ू लेके जाते हैं, साफ करते रहते हैं। यस, बिल्कुल, भगवान स्वयं जाके झाड़ू मारते हैं अपने हृदय को। कितनी दया है ठाकुर जी का हमारे ऊपर। भक्त आप विचार करिए एक बार, ये शरीर भले ही माता पिता ने दिया है, प्राण कौन दिया है? माता पिता नहीं दे सकते हैं प्राण को, भगवान दिया। शरीर दिया माता पिता, ये मानते हैं हम जरूर है, मगर वो भी, ये शरीर भी जब तक भगवान ये सैंक्शन नहीं करते तब तक माता पिता भी कुछ नहीं कर सकते, है कि नहीं है? भगवान का कृपा होती है। देखिए कुछ लोगों का संतान ही नहीं है, है कि नहीं है? और कुछ लोग का संतान है। यानी भगवान की इच्छा के बिना कुछ नहीं हो सकती है, उनका इच्छा से होती सब कुछ, वो संक्शन करते हैं। तो ये शरीर भले माता पिता दे देते, मगर हमको प्राण देने वाला कौन है भक्तों? प्रभु है। और भगवान सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टम मत्त स्मृति ज्ञान अपहनम च वेदे से सर्वम अहमेव वेद्य। भगवान कहते हैं मैं सभी के हृदय में बैठा हुआ हूं। किसके रूप में? परमात्मा के रूप में, सबके हृदय में हूं, मगर मुझे कोई नहीं देख रहा है, मेरे तरफ कोई झुक मुड़ के भी नहीं देख रहा है। ये दुर्दशा है हम लोग का। तो भक्तों ये एक ही उपाय है हृदय को साफ करने का, भगवान का नाम संकीर्तन। इसको करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए, एक दिन आपका हृदय एकदम स्वच्छ हो जाएगा, दर्पण साफ हो जाएगा, तब आप देख सकते हैं अपना चेहरा को उधर। तो वैसे हम समझ सकते हैं मैं क्या हूं, मैं कौन हूं, ये समझ पाएंगे। अब हमने झूठा उपाधि लेके घूम रहे हैं, झूठा उपाधियां ये सब है कि नहीं है? असली उपाधि क्या है? जीवेर स्वरूप है कृष्णेर नित्य दास। जीव का स्वरूप क्या है? हम लोग का स्वरूप क्या है? कृष्णेर नित्य दास, भगवान श्री कृष्ण हरि के नित्य दासत्व, उनके सेवक बनना। मगर हम इसको भूलकर संसार में सभी के सेवक बन जाते हैं, मगर भगवान का नहीं। तो खैर ध्रुव जी इस मंत्र को लेते हुए गए यमुना, यमुना नदी के तट पर मधुबन में, और दिन में तीन बार स्नान करते हुए भगवान का नाम एकांत में बैठकर जप करने लगे। अभी जंगल घना था, इसको कोई भय नहीं था। क्यों भय नहीं था पता है? एक तो उसको माँ, माँ का आशीर्वाद था साथ में, इसलिए भय नहीं था। अगर किसी का माँ प्रसन्न है ना, उस लड़का दुनिया विजय कर सकता है, बस माँ प्रसन्न हो जाए उसके ऊपर। और माँ इस सबसे हितकारी है हमारा इस जीवन में। पिता माता कभी बच्चों का हित अहित चाहेंगे क्या? आपको क्या लगता है कब चाहेंगे? कोई ऐसा माता पिता है अपने बच्चों लगे आग लग जाए, कीड़े पड़ जाए, ऐसे कभी होता है? हम पड़ोसन को तो गाली देते हैं, तेरे घर पे आग लग जाए, तेरे को कीड़ा लग जाए, तेरे को बीमारी हो जाए, मगर बच्चे को कोई बोलेगा क्या माँ? नहीं। कुछ भी बच्चा कितना बदमाशी भी कर ले, तब पर भी माँ उसको प्रेम करती है, है कि नहीं है? यस, ये माँ का स्वभाव है, ये माँ का स्वभाव है, इसलिए माँ का आशीर्वाद है उनके ऊपर। एक बेटा हॉस्टल में पढ़ता था, ये एकदम सत्य घटना कह रहा हूँ, हॉस्टल में पढ़ता था। हफ्ते में शनिवार रविवार छुट्टी होता था, घर आ जाता था। तो शनिवार को घर आ गया, आज के दिन घर पे आया तो रविवार को सुबह उठा तो माँ बोला बेटा वो थोड़ा दूध ले आना दुकान से, थोड़ा दूध गर्म करके तेरे को देना है। बोला हाँ माँ ले आता हूँ। गया दुकान में जाके दूध ले आया आधा लीटर। बोला माँ ये लीजिए दूध। बोला ठीक है। बोला बेटा आ, थोड़ा सा गार्डन का घास थोड़ा सा नाल काट देना, थोड़ा घास थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया, आज आया नहीं है वो काटने वाला, तो थोड़ा कर, हाँ हाँ मैं मैं कर नाल काट दिया। बोला बेटा ये कपड़ों को थोड़ा आयरन कर दे, पिताजी कल ऑफिस, ऑफिस में जाएंगे, कपड़ों को थोड़ा इस्त्री कर लेना, मैं थोड़ा बिजी हूँ, आप, आप आया हो तो थोड़ा हेल्प कर लो। हाँ माँ कर लेता हूँ, इस्त्री कर लिया। अब बेटा सब्जियाँ कुछ नहीं है, थोड़ा बाजार जाएगा, थोड़ा जाके ले आना। हाँ हाँ मैं मैं ले आता हूँ। गया सब्जियाँ ले आया, हो गया। तो सुबह के <clears throat> दोपहर का जब लंच, लंच में मध्यान्ह भोजन का समय आया, तो भोजन में जब बैठा तो पुत्र एक चिट्ठी दिया माँ को, एक चिट्ठी बड़ा सा। माँ बोला, माँ, माँ ये चिट्ठी, बोले क्या है बेटा? बोले अब माँ उस चिट्ठी को देखी, वो डाइनिंग टेबल में बैठा था, देखी उसमें लिखा था उसने, माँ सुबह सुबह मैं दूध लेके आया दुकान से, मुझे पचास रुपया दे देना प्लीज़। माँ मैंने आज गार्डन साफ सफाई किया, सौ रुपया तो मांगता ही है। और माँ मैंने आज सब्जी लाने गया था, बीस रुपया दे देना। और मैं पिताजी का कपड़ा आयरन किया, तीस रुपये दे देना। कुल मिलाकर माँ दो सौ तीस रुपया मुझे चाहिए। माँ ने चिट्ठी देख लिखी, दिखी, उसकी चेहरा देखी, चिट्ठी देखी, फोल्ड करके रख दी। बोले ठीक है बेटा तू खा। तो उसने खा लिया। रात को डिनर, रात्रि भोजन का टाइम आया, तो बेटा बोला माँ बहुत भूख लगा कुछ देना। बोले बेटा एक चिट्ठी है तेरे लिए, <laughs> रिटर्न लेटर है। बोला बेटा लिया लेटर को, बोला क्या है भैया, तो देख ले। तो बेटा निकाला, वो बहुत बड़ा लंबा लिस्ट था। बोले बेटा तेरे को सुबह सुबह नौकरानी जैसे आके उठाया तेरे को, बेटा उठ जा करके, फ्री में। बाजू में बेटा तेरा बेड को साफ सफाई किया फ्री में, बेटा तेरा कमरा को झाड़ू मारा था फ्री में, बेटा तेरा कपड़ा धोया आज फ्री में, बेटा तेरा कपड़ा का आज प्रेस भी करके रख दिया फ्री में, बेटा तेरा ट्यूशन फीस स्कूल फीस भर रहे हैं हम लोग फ्री में, तेरे से कुछ नहीं चाहिए, बेटा तेरा बाइक खरीद के दिया, सब कुछ माता ने लिखी है, जो जो करी ये, ये सब लिखा। लास्ट में लिखी है, पता है बेटा क्यों है, क्यों फ्री में? क्योंकि I love you, मैं आपको प्रेम करती हूँ, इसके लिए मैं आपको फ्री में करती हूँ। बेटा के आंख से झरझर झरझर अश्रु बहने लगा। मैं थोड़ा दो तीन काम किया तो माँ को चिट्ठा पकड़ा दिया दो सौ तीस रुपये का। और माँ ने बचपन से कोख में नौ महीना धारण करी, उसके बाद में जन्म होने के बाद कितनी बार मेरे माँ के गोद में पेशाब टट्टी किया, उसको साफ करी है, कितने बार मुझे बीमार हुआ तो रात रात जगी है ये मेरे लिए, वो सारा चीज याद कर करके रोने लगा, माँ के चरणों में गिरने लगा। भक्तों ये है हमारे प्रभु भगवान, जीवन भर हमारे लिए सब कुछ देते हैं। हवा फ्री में दिए हैं, लाइट फ्री में दिए हैं सूरज के रूप में, है कि नहीं है? पानी जल फ्री में दिए हैं, खाना उगाते हैं फ्री में, क्या करते हैं हम लोगों ने? सब कुछ भगवान ने दिया, ये जमीन में उगता है, और हमने उनको छोटे छोटे चीज के लिए हम मांगते हैं। भगवान फ्री में दिए, क्यों? Because भगवान हमको प्रेम करते हैं, नहीं तो क्यों देंगे? हवा का कोई पैसा लेते हैं क्या? कभी बिल आया आपके घर पे? देख बेटा भगवती लाल शर्मा के नाम पे एक बिल है, क्या है ये? बचपन से आज तक जितना तू सांस लिया है उसका दस पंद्रह करोड़ रुपए का बिल है, भरना, नहीं तो सांस तेरे को नहीं मिलेगा। भर बिल फिर बाद सांस ले सकता है तू।
देवाला निकल जाएगी आपका, है नहीं महाराज? बताइए आप सब, अगर ऐसे बिल भगवान भेज दें, है ना? अब भी आप हॉस्पिटल जाते हो, अगर आपको लगाया जाए वो क्या ऑक्सीजन मास्क लगाते हैं, घंटे का 200-300 लेते होंगे मेरे हिसाब से, कितना ज़्यादा ही लेते हैं? कितना लेते हैं माता जी? अनुभव नहीं है ना, मेरा भी अनुभव नहीं है भैया, अनुभव नहीं भी होना चाहिए। क्या है? ज़्यादा अनुभव कोरोना के टाइम पे लोगों को हुआ था, एक एक दो दो हजार लगा था, पता है, एक एक घंटे का सांस लेने के लिए, है ना? उस समय कितना था भक्तों, अब भी हॉस्पिटल में जाओगे पाँच हजार रुपया एक घंटे का लेता है वो लगाने से। और भगवान ने बचपन में आज तक हवा दिए, सांस दिए, एक रुपया का बिल नहीं दिया हमको। अगर पूरा जीवन भर का बिल बना दे तो हमारा क्या होगा हालत, बताओ। विचार किया कभी आप लोग ने इस बात की विचार किए? कोई नहीं विचार किया होगा ना, क्योंकि ना फ्री में मिल रहा है ना। यस। और पानी, एक बोतल पानी महाराज कितने का आता है ये? टेन रुपीस। हाँ, पाँच सौ एम एल का जल कितने रुपए में? दस रुपया तो पी लेता हूं, बताओ। मीन्स एक लीटर बीस रुपया प्रभु जी, एक लीटर बीस रुपए के हिसाब से। चलो भगवान डिस्काउंट देके दस रुपए के हिसाब से जोड़े, अगर मान लिया जाए। बचपन से स्नान करने, कपड़ा धोने, कुकिंग करने, पीने, जितना पानी यूज किया सबका बिल एक साथ बन के आपके घर पे अगर भेज देंगे, ये बिल भर उसके बाद पानी दूंगा मैं तेरे को, क्या होगा आप लोगों का? एक बार विचार करो, देवाला निकलेगा नहीं निकलेगा? ये विचार करने की योग्य बात है ये, हमने कभी नहीं विचार करा इसके बारे में। सांस भगवान ने मुफ्त में दिया, जल हमको दिया। और पता है समुंदर का जल, समुंदर का जल का एक बूंद नहीं पी सकते हो, पी सकते हो क्या? ना। भगवान ने नमक मिला के घोल के छोड़ दिया ताकि खराब ना हो पानी। जब जरूरत है तब सूरज के माध्यम से उठाएंगे, बारिश के माध्यम से देंगे आपको। ये भगवान का प्रकृति देखो अद्भुत। हमने कभी ये सब विचार नहीं किया कैसे पानी ऊपर उठता है, कैसे वापस बारिश होता है, कभी देखा? आपके घर के टंकी क्यों अभी भर रहे थे यहाँ पर टंकी में महाराज कोई पाइप फाइप लगाए लगाए मोटर लगा हुआ है कि ऐसे उठ रहा है? मोटर चाहिए, पाइप चाहिए, है ना, एक टंकी चाहिए, और टंकी के लिए एक बेसमेंट बना हुआ है ऊपर, मैं देख रहा हूं। भगवान ने टंकी बना रखा है, बिना बेसमेंट के झूल रहा है ऊपर, देख लो। एक एक टंकी दस दस हजार हाथी की उतना बल है उनका, मीन्स उतना वजन है, वो झूल रहे हैं आकाश में, बादल झूल रहा है ना, कोई बेस है क्या उसे रखने के लिए? झूल रहे हैं, नहीं गिरते हैं कभी। भगवान का प्रकृति ये है। और जब जरूरत है तब बारिश करेंगे, हमेशा नहीं करेंगे। ये भगवान का प्रकृति है फर्स्ट क्लास का। कोई बिना इंजीनियर, बिना कोई मोटर का, बिना कोई पाइप का पानी ऊपर उठा लेते हैं ठाकुर जी। भगवान का प्रकृति फर्स्ट क्लास। इसको विचार करो तब आपको लगेगा कि सच में मुझे भगवान का भक्ति करना चाहिए। भगवान ने इतना कुछ दिया, जल दिए, हवा दिए, और लाइट सूरज के माध्यम से जितना आपके घर के लाइट बिल आता है महीने में कितना आता है?
दो पाँच सौ रुपये आता है कि ज़्यादा ही आता होगा, नहीं? हाँ एवरेज में पाँच सौ रुपया पकड़ो, बचपन से आज तक पाँच सौ रुपये के हिसाब से भी भेजेंगे, क्या होगा? मर जाएंगे हम लोग। फ्री में दिया है भगवान ने लाइट हमको, नहीं दिया है क्या? और खाना कौन कौन खिलाता है आपको? यस, ये जमीन में सिर्फ बीज डालते हो आप, उसके बाद आपका कोई हाथ में कोई ये नहीं है। भगवान चाहे तो उगाए, नहीं तो नहीं उगाए। वो जमीन में उगता है भगवान प्रभु, एक एक दाना, एक एक पेड़ उगता है, उसमें कितना कितना दाने आते हैं। एक गेहूं का दाना डालोगे एक पेड़ निकला है, उसमें कितना गेहूं होता है? हजारों गेहूं आ जाते हैं, है ना? कितना रिटर्न देती है भूदेवी भगवान का प्रकृति। हमने कभी इसके बारे में विचार नहीं किया है। फर्स्ट क्लास भगवान का प्रकृति है और हमने भगवान का ऋणी बने हुए हैं और भगवान को thank you भी नहीं बोल रहे हैं। तो इसलिए भक्तों, ठाकुर जी का कृतज्ञता करिए। कैसे? एटलीस्ट उनका नाम जप करके। और कैसे कर सकते हैं? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो भक्तों, इस प्रकार से ध्रुव महाराज जी ने भगवान नाम का उच्चारण करने लगे। पहला महीना ध्रुव जी ने क्या लिया पता है? ध्रुव जी ने सिर्फ और सिर्फ फल को लिया। क्या लेते थे? दिन में एक बार एक टाइम फल लेते थे। पहला महीना। दूसरा महीना जब आया, फल बंद कर दिया, बोले फल नहीं लेना है। क्या लेते? एक बार वो सिर्फ और सिर्फ जल लेते। तीसरा महीना में वो क्या लेते? पेड़ की जो पत्ते होते हैं ना, वृक्ष के पत्ते, वो थोड़ा पत्ते लेके चबा लेते थे, हो गया उनका खाना तीसरा महीना। मगर तपस्या कम नहीं करते, नाम दिन भर जपते थे भगवान का नाम। क्यों? गुरुदेव ने बोला ये नाम जप गया तो भगवान मिलेंगे। जपते थे खूब खूब, भगवान को ध्यान लगाते हुए जपते थे आनंद से, और उनका आनंद आता था भगवान नाम जपने में। चौथा महीने में वो जो पत्ते हैं ना, वो बंद कर दिए। अभी पेड़ से तोड़ के नहीं खाते थे, नीचे जो गिर के सूख जाता था वो सूखा पत्ते खाने लगे। क्या खाने लगे? कोई ऐसे कर सकता है तपस्या, पत्ते खा के? और भी एक बार एक मुट्ठी में जितना आए उतना खा लेते थे, बस हो गया उनका भोजन। चार महीना हो गया। पांचवा महीने में उन्होंने क्या किया? सिर्फ हवा लिए, वो पत्ते बंद कर दिए। क्या लिए? ओनली हवा, यानी सिर्फ सांस लेते थे बस। छठ पांचवा महीना पूरा। छठा महीना जब आया, उन्होंने सांस लेना ही बंद कर दिया। बोले अब कुछ नहीं लूंगा, भगवान को प्राप्त करना। जब सांस लेना बंद किए ध्रुव जी, वहां देवताओं का सांस बंद होने लगा। इंद्र चंद्र सांस नहीं ले पा रहे, घुटन होने लगा। ये क्या हो गया अचानक से? अरे वो, अरे वो उत्तानपाद का लड़का तप कर रहा है भाई, उसको देखो क्या चाहिए। इंद्र चंद्र वरुण भगवान के पास दौड़े, प्रभु प्रभु कुछ करो।
ब्रह्मा जी को कहे, ब्रह्मा जी क्या हुआ? उत्तानपाद का लड़का तहलका मचा रखा है, क्या हुआ? बोले तप कर रहा है, क्या चाहिए उसको? बोले पता नहीं, किसका नाम ले रहा है पहले देखो। बोले हरि का नाम ले रहा है। बोले हरि के पुल बुलाता हूं मैं। ब्रह्मा जी बोले प्रभु आपका नाम ले रहा है, देखो क्या चाहिए उसको। भगवान बोले ठीक है। छठा महीने में सिक्स मंथ्स ओनली, छह महीना भजन किया, भगवान सामने दर्शन दे दिया आकर। <clears throat> लड़का पांच साल का, सिर्फ पांच साल का है और छह महीना भजन किया, भगवान प्रकट हो गए सामने। भगवान बंध जाते हैं, समझ रहे हैं? और कैसे? प्रयास से। हमारा प्रयास देखते हैं जब ठाकुर जी, तो भगवान आ जाते हैं दौड़ के। नालायक बन के बैठे रहेंगे तो थोड़ी आएंगे ठाकुर जी। भगवान देखते ये प्रयास कर रहा है, बहुत मेहनत कर रहा है मेरे लिए, भगवान कृतज्ञ हो जाते हैं भगवान आके सामने। अब ध्रुव महाराज छठा महीने में जब भगवान का नाम आंख बंद करके जप रहे थे, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, तो वो वासुदेव कृष्ण चतुर्भुजधारी कृष्ण को, नारायण को वो अपने हृदय में दर्शन कर रहे थे, अंतर में दर्शन कर रहे थे भगवान का सुंदर रूप। तब तक उनको लगा सामने इतना उजाला कहां से आ रहा है, आंख खोले तो सामने ठाकुर जी खड़े हैं। अंदर दर्शन जो कर रहे थे वही भगवान सामने खड़े हैं। सामने देखकर गदगद हो गए हृदय। ध्रुव जी के आंख से झरझर झरझर अश्रु बहने लगा। भगवान के चरणों में गिर के कहीं प्रार्थनाएं गाने लगे, हे भगवान आप कितना ही दयालु है, मेरे जैसे एक पतित, एक छोटा सा बच्चा, बच्चा क्या ही जानता है भगवान के बारे में। मैं बच्चों का बुद्धि जो है बहुत कोमल बुद्धि होता है, उनको इतना बुद्धि नहीं होता है। मैं बच्चा हूं, प्रभु मुझे दर्शन देने आप आ गए, आहा हा धन्य हो गया आज मैं। हाँ मैं गुरुदेव कहे थे भगवान दर्शन देंगे, आहा नारद जी को धन्यवाद है, नारद जी की कृपा से आज प्रभु दर्शन मिले। बार बार विनती कर रहे थे, प्रणाम कर रहे थे। भगवान कहते ध्रुव छह महीना तप किया मेरे लिए, आपने इतना कष्टों का अनुभव किया, छह महीना बिना खाए बिना पिए, ध्रुव मैं बहुत खुश हूं आपके ऊपर, क्या चाहिए बोलिए। भगवान को पता था वो किसके लिए आया था, ठाकुर जी को बिल्कुल पता था। भगवान पूछते बेटा बोल क्या चाहिए। ध्रुव जी बोलते हैं कुछ नहीं चाहिए। क्या बोल रहे हैं? आए थे लेने के लिए। आर्त अर्थार्थी जिज्ञासु ज्ञानी, चार प्रकार के लोग आते हैं ठाकुर जी के पास, और भगवान के पास आते आते भगवान इतना कृपा कर लेते हैं, बाद में बोलते कुछ नहीं चाहिए। लेने आते हैं मगर भगवान उनको शुद्ध ब-, कब मांगते हैं हम लोग? कौन मांगता है? भिखारी मांगता है। जो अमीर हो क्यों मांगेगा किसी को? भक्त अमीर होते हैं, वो कुछ नहीं मांगते हैं ठाकुर जी। भगवान बोलते हैं आप ही आ जाओ मेरे साथ, आप मेरा पिता बन जाओ, माता बन जाओ, आप मेरा बंधु बन जाओ। तुमेव माता पिता तुमेव, तुमेव बंधु सखा तुमेव, तुमेव विद्या द्रविणम तुमेव, तुमेव देव मम देव देव। हे भगवान, आप ही मेरा सब कुछ है, आप मेरा माता बन जाओ, पिता बन, मुझे और तो क्या चाहिए। ये भक्त होते हैं। भक्त भिखारी नहीं होते हैं, भक्त दिलदार होते हैं, उनको कुछ नहीं चाहिए। अरे मांगने वाला भिखारी है जो गिड़गिड़ाता ही जाए भगवान के चरणों में, मुझे ये दे दो, वो दे दो, वो दे दो, वो दे दो। भिखारी लोग मांगते हैं ठाकुर जी को, भक्त तो दिलदार व्यक्ति, वो क्या मांगेगा? हम्म। उसको क्या कमी है जो भगवान उसके साथ में है, उसको कमी क्या है दुनिया में? क्या कमी होगी निर्मला माता जी जिसके पास साथ में भगवान हो? कोई कमी नहीं है उसको, बुद्धिमानी है वही, है ना। एक प्रसंग याद आती है वो बूढ़ी का, है ना। वो राजा का बर्थडे था, समझ रहे हैं श्री राम निमाई प्रभु, एक राजा का जन्मदिन था, समझ रहे? वो टाइम हो गया महाराज जी, देखो महाराज ग्यारह से थोड़ा बोलने दो आज, ग्यारह के दिन परेशान मत करो आप, बैठ जाओ आराम से। आज हम सोच के आए साढ़े दस तक कथा खत्म नहीं करने वाले हैं। और दूसरी बात है, ये लोग कर क्या सकते हैं बताइए? बोल तो नहीं सकते महाराज खत्म करो, कोई बोल सकते हो ना। अच्छा दूसरी बात, निकल भी नहीं सकते, कहीं महाराज खराब सोचेंगे कैसे निकले यार, ये लोग फंसे हैं आज। और एकादशी आज कथा सुनना चाहिए। देखिए एक आधा लोग अभी उठेंगे, मैं मजाक कर रहा हूँ, साढ़े दस तक नहीं करूँगा, दो पाँच मिनट और करूँगा, मजाक कर रहा। तो हुआ क्या भक्तों, एक राजा का जन्मदिन था। राजा ने अनाउंस कर दिया, ऐलान कर दिया राज्य में, मेरा कल जन्मदिन है, राज्य में जिसको जो चाहिए मैं दूंगा, मैं खुश हूं। तो सबको खबर फैल गई, सभी लोग सुबह से लाइन लग गया राजा के पास। महाराज क्या चाहिए आपको? महाराज मेरे पत्नी नहीं है, शादी करा दो। चलो इसको अच्छा लड़की देके शादी करा दो, चलो। महाराज मेरा घर नहीं, अरे इसको अच्छा बढ़िया बंगलो दे दो। राजा है, पूरा राज्य उसका है, उसके पास कमी क्या है, सब कुछ उसका सब देते गए, देते गए। किसको सोना चाहिए, किसको घोड़ा चाहिए, किसको हाथी चाहिए, सब मांगते गए, मांगते गए, मांगते गए। शाम तक मांगे लोगों ने आके। रात शाम को एकदम छः सात बजे एक बूढ़ी माँ बेचारी ढुलते ढुलते आई, खाली कोई नहीं था, सब हो गया था, सब लोग मांग लिए थे। बूढ़ी आई तो सेनापति बोली, हे मैया बता बता क्या चाहिए तेरे को? बोले कि राजा से मिलना है। बोले नहीं नहीं, राजा के पार्षद हम ही हैं, हम ही लोग देते हैं, जो भी आप बताओ, राजा बोल के रखे हमको, जो जो आता है जो मांगते हैं दे देना, मेरा बर्थडे है। बूढ़ी बोली बस मुझे राजा से मिलना है। अरे बुढ़िया बताओ क्या चाहिए आपको मैया? बोले नहीं मुझे राजा से मिलना है। तो राजा वहां से बोले क्या हुआ, क्यों, क्या हो गया, क्या बातचीत हो रहा है, कौन है? बोले देखो ना प्रभु कुछ बोल नहीं रही है, बोल रहे आपसे मिलना है। बोले लाओ कौन है वो? एक बूढ़ी माँ थी, सत्तर साल की बूढ़ी है, पैंसठ सत्तर साल की। ले आए मंत्री उसको, बूढ़ी माँ को राजा से मिला दिए। राजा बोले हाँ माँ मैया बताओ, मेरा आज जन्मदिन है, तुझे जो चाहिए मैं देने को तैयार, बता क्या चाहिए।
बोले कि बेटा मेरा कोई संतान नहीं है, बस तू मेरा बेटा बन जा, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। राजा बोला कि ठीक है मैया, मैं आपका बेटा हूँ आज से, फिर भी और कुछ मांग ले, तू बोल रही कोई नहीं है, गरीब है, कुछ तो मांग। नहीं नहीं, तू मेरा बेटा बन जा बस, इससे संतुष्टि है मुझे। तो बाकी वहाँ सेनापति थे और भी कुछ सैनिक थे, कुछ और मंत्रियाँ थे, हंसने लगे, बूढ़ी पागल है, बूढ़ी बेवकूफ़ है, आज ऐसा अवसर मिला है, बूढ़ी चाहिए तो कुछ भी मांग सकती है, ये राजमहल भी मांगती तो शायद राजा दे देते, इतना खुश है, ये क्या मांग रही है, मेरा बेटा बन जा, दुर्भाग्य इसका। ठीक है, बुढ़िया चले गई। अब हुआ क्या पता है, दो तीन महीने के बाद मंत्री कहीं गए थे भ्रमण करने, राज्य भ्रमण करने, रिटर्न आ रहे थे, देखे एक छोटे से कुटीर था और कोई खास रहा था अंदर। एक व्यक्ति आकर बोले, मंत्री साहब आप मंत्री हो ना? राजा बोला हाँ। अरे वो एक बूढ़ी माँ कब से खास रही, उसको कोई डॉक्टर को भी नहीं दिखा रहा है, दिखाओ देखो। मंत्री गए अंदर, झोपड़ी के अंदर, छोटा सा झोपड़ी था, अंदर जाके देखा वही बूढ़ी माँ थी जो बेटा बनाई थी राजा को, वो बेचारी बीमार पड़ी हुई दो पांच दिन से खांस रही थी और मेला कुचेला कपड़ा खाई नहीं थी, बिल्कुल एकदम कंकाल जैसा हो गई थी। मंत्री देख के बड़ा आश्चर्य हुए, मैया तो क्या हुआ? थोड़ा वैद्य को, एक वैद्य को बोले थोड़ा ट्रीटमेंट करो। तुरंत जाके राजा को बोले, महाराज महाराज आपकी माँ बीमार है। मेरा राजमाता बीमार है, आप लोग क्या कर रहे हो? बोले नहीं राजमाता नहीं, आपके माँ दूसरी माँ। बोले मेरा दूसरी माँ? अरे प्रभु आपका बर्थडे था ना दो तीन महीना पहले, एक माता जी आपको बेटा बनाई थी ना। बोले हाँ हाँ हाँ, क्या हुआ? वो बीमार है। है मेरा माँ बीमार है, उनको कहाँ रुकी है? बोले कि वो तो एक छोटे झोपड़ी में रुकती है। झोपड़ी में मेरे माँ, राजा का माँ झोपड़ी में, उनको राजमहल में लाकर एक फर्स्ट क्लास का एसी के कमरे में रखा उसको, उनको एसी के कमरा में लाकर रखा गया। फिर बोले कि क्या हुआ? ना उस बीमार है, उसको सबसे बेस्ट से बेस्ट डॉक्टरों को बुलाओ जो हमें ट्रीटमेंट करता है, वो ट्रीटमेंट किया जाए उनसे। उनकी माँ को ट्रीटमेंट किया गया, स्वस्थ हो गए, उनको अच्छे से अच्छे पौष्टिक खाद्य दिया जाए, आहार, और साड़ी फटा हुआ, मेरे माँ फटा हुआ साड़ी पहनेगी जो मेरे राजमाता पहनती है, मेरे माँ जो पहनती है, मेरे पत्नियां जो पहनते है कॉस्टली साड़ी, वही साड़ी दो उनको। अब तो ये तो तान से एकदम, ये बूढ़ी तो एकदम राजमाता बन गई है। अब मंत्री सेनापति सैनिक सोचने लगे, बड़ा बुद्धिमान निकली ये बुढ़िया, कितना चालाक है, राजा को ही बेटा बना ली। अगर राजा को ही बेटा बना ले तो उसको कमी क्या हो जाएगी उसके जीवन में। तो भक्तों, भगवान से मांगना ये बेवकूफी है, भगवान को ही मांग लो, आप ही मेरा बन जाओ कुछ, तब कुछ काम बनेगी। भीख मंगा कभी खत्म थोड़ी होती है महाराज। आज जाके गाड़ी मंगा, गाड़ी कल ढुक जाएगी, वापस जाना पड़ेगा। आज धन मंगा, कल धन खत्म हो जावे, आज घर मंगा, कल टूट जावे। भीख मंगा खत्म नहीं होती है। भगवान को अपना बना लो, भगवान आपका जिम्मेदारी वो लेंगे। ये ठाकुर जी है। अगर भगवान को शरणागत हो गया, भगवान आपका सब कुछ दे। तो प्रभु माता है, ध्रुव जी ने प्रार्थना किया, भगवान प्रकट हुए, कहते हैं कुछ चाहिए तो मांगो। ध्रुव कहते हैं कुछ नहीं चाहिए। बोले नहीं कुछ तो चाहिए होगा, आपने मेरे लिए तप किया है, जप किया है। बोले नाना प्रभु, सच में बोलूं आपको एक बात, देखो आप लोग सबका नजर हुआ है फ्रूटी मिलेगी करके, सब वही देख रहे हैं, आज फ्रूटी आई है, सबका नजर वही है। ये विषय से भ्रमित करने वाली चीज है, ठीक है ना। हाँ <clears throat> तो अच्छी बात। देखिए आप लोग ध्यान से कथा सुनते हैं, इसलिए आपके लिए भक्त लोग कितना अरेंज करते हैं प्रसाद का, ये वो सब है कि नहीं है। तो इस जो जो भक्त अरेंजमेंट में लगे उन लोग के लिए एक बार जोरदार हरे कृष्णा हो जाना चाहिए ना। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो भक्तों, ध्रुव जी कहते हैं प्रभु असलियत में तो मैं आया था कांच का टुकड़ा मांगने के लिए। किस लिए आया था? ये कांच का टुकड़ा चाहिए था। प्रभु सामने आप हीरा मिल गए, मैं कांच का टुकड़ा लेके करूं क्या? आप हीरे की जैसे हैं और मैं आया था राज्य मांगने के लिए, वो तो कांच के टुकड़े जैसा है, वो तो कभी टूट सकती। हीरा डायमंड मुझे मिल गया, प्रभु कुछ नहीं चाहिए, बस आप मिल गए ना, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। एक कृपा कर लो कि मुझे भक्तों का संग में रखो। भगवान कहते हैं लोग क्या सोचेंगे, ध्रुव गया राज्य मांगने और भगवान ने उसको दिया भी नहीं, भीख मंगा का भीख मंगा ही रख दिया। लोग मेरा भजन नहीं करेंगे। भगवान बोले ध्रुव भले आप नहीं मांग रहे हो, मैं पहले से जब तू आया था मेरे लिए तप करने जप करने, तब से मैंने आपके लिए एक लोक बना के रखा हूं, ध्रुव लोक तेरे लिए, तेरे नाम पे रजिस्टर कर चुका हूं, ये लो रजिस्ट्रेशन पेपर आपके हाथ में। ध्रुव जी का नाम पे एक ध्रुव लोक बना रखा। बोले हे ध्रुव, ये लोक कैसा है पता है? ध्रुव लोक ये स्वर्ग को भी फीका करने वाला ये लोक है, देवता लोग भी तरसेंगे इस लोक को प्राप्त करने के लिए। और ध्रुव और एक बात कहता हूं, ध्रुव लोक का पहरेदार मैं खुद करूंगा, मैं खुद पहरेदार सिक्योरिटी गार्ड बन के रहूंगा, आपको सुरक्षा प्रदान करूंगा। और क्या चाहिए? ध्रुव जी को ऐसे लोक दिए। आज भी ध्रुव लोक को हम देखते हैं यहां से, आज भी याद, याद आती है ध्रुव जी का, देखो क्या भगवान ने लोक दिया। तब लोग ये पूरा संसार को भगवान ने बताने, बताना चाह रहे थे, मैं मेरे भक्तों को भिक्षुक नहीं बनाता हूं, मैं भक्तों को देता हूं, मगर कैसे? उनका आसक्ति छुड़वा कर देता हूं। ध्रुव जी का आसक्ति खत्म हो चुका था, अभी मांगने का इच्छा नहीं था। तब भगवान ने बोले कि ये अभी एकदम क्वालिफाइड है लेने के लिए। वही व्यक्ति क्वालिफाइड है कुछ चीज के लिए जिसका आसक्ति नहीं है, वही व्यक्ति पोस्ट के लिए क्वालिफाइड है जिसका पोस्ट के प्रति कोई आसक्ति नहीं है, वही व्यक्ति गृहस्थ के लिए क्वालिफाइड है जिसको स्त्री के प्रति आसक्ति नहीं हो, वही गृहस्थ बन सकता है। आसक्त व्यक्ति तो फंसे रहेगा, निकलेगा कहाँ? तो इसलिए भगवान देखिए ध्रुव जी का सारा आसक्ति खत्म हो चुका है, इसलिए ध्रुव लोक दिया। ध्रुव बोले प्रभु इतना तेजमान लोक, इतना भव्य लोक दे रहे हो, मैं आसक्ति में वहीं पड़ा रहूंगा, आपका भजन भूल जाऊंगा। बोले ध्रुव मेरा आशीर्वाद है, तू जीवन में कभी मुझे नहीं भूलेगा।
ना, मेरा आशीर्वाद है तेरे ऊपर। ध्रुव जी को भगवान ने लोक दिया, कृपा किया, और ध्रुव जी ने जीवन भर भगवान को कभी नहीं भूला। भक्तों, ये चरित्र हैं भागवत की चौथा स्कंद में। सुखदेव जी कहते हैं कोई मूर्ख ही होगा दूसरे किसी के चरणों में जाएगा, बुद्धिमान व्यक्ति भगवान के चरणों में आएगा। इसलिए भगवान कहते हैं आर्त अर्थार्थी जिज्ञासु ज्ञानी चारों लोग कृपा पात्र हैं। क्यों? मेरे पास आ रहे हैं ना, दूसरे के पास तो भटक नहीं रहे ना संसार में, मेरे पास आते हैं तो मैं कृपा करता हूं उनके ऊपर। तो इसीलिए भक्तों, भले दुखी हो ठाकुर जी के पास जाओ, जगन्नाथ जी के पास, भले कुछ धन चाहिए तो भी ठाकुर जी को जाके मांगो, भले मांग रहे हो किसको, कोई कोई कहता है मैं अपने बाप को मान नहीं मांगो, किसके मांगो, मांगो कृष्ण को मांगो जाके, भले मांगना है, भगवान आपको देंगे भी, साथ साथ में आपका इच्छा भी खत्म कर देंगे, मांगने का इच्छा खत्म। हाँ, अब भगवान इसी बात को पुष्टि करते हैं, भागवत में ही कहते हैं, सत्यम दिशति अर्थितम अर्थितो नृणाम नैवार्थ जत पुनरर्थितो जतः स्वयं विधत्ते भजताम अनिच्छताम इच्छा पिधानम निजपाद पल्लवम। भगवान कहते हैं सत्यम, मैं सत्य बोलता हूं, सत्यम दिशत्य अर्थितम अर्थितो नृणाम, जो भी मेरे द्वार में आता है, मेरे चरणों में आता है, अर्थितो अर्थितो नृणाम, जो कुछ धन मांगने के लिए आता है मैं उसको देता हूं, मैं उसको ये सत्य मैं देता हूं, मैं भीख मंगा नहीं रखता हूं भक्तों को, दे देता हूं जो मांगते ठीक है ले जा बेटा। मगर देने के बाद मैं सोचता हूं मैंने बहुत बड़ा दाता तो नहीं हूं। क्यों? मैं अपने आप को दाता नहीं मानता हूं। देने के बाद भी मैं सोचता हूं कि मैंने क्या दिया इसको, इसको जो चीज इसने मांगा मैंने दे दिया, ये कल आके वापस मांगेगा, इसको खत्म होने वाला है। ये संसार में कौन सा ऐसा वस्तु टिकने वाला हमेशा टिकेगा कुछ? ना मोबाइल, ना टीवी, ना घर, ना गाड़ी, ना ये शरीर नहीं टिकती है। तो भगवान कहते हैं दिसत्य अर्थितो अर्थित नृणम, मैं देता हूं, धन भी देता हूं मांगने से, मगर देने के बाद भी मैं अपने आप को दाता नहीं मानता हूं। क्यों? क्योंकि ना मैं उसका भीख मंगा तो खत्म नहीं किया ना, वो कल वापस आएगा मांगने के लिए, ये खत्म होने के बाद तो आएगा, जाएगा कहाँ? इसलिए भगवान अपने आप को दाता मानते नहीं। भगवान कहते हैं सत्यम दिसत्य अर्थित अर्थितो नृणाम नई बार तो जत पुनरर्थिता जता, पुनरर्थिता। क्यों मैं दाता नहीं हूं? क्योंकि ना पुनरर्थिता वापस आके मांगेगा पुनः, इसलिए मैं दाता नहीं हूं। फिर मगर एक विशेष बात पता है क्या भगवान कहते हैं, स्वयं विधत्ते भजताम अनिच्छताम, मैं एक चीज बिना मांगे देता हूं मेरे भक्तों को, बिना मांगे, वो मांगते नहीं मगर मैं देता हूं। क्या? स्वयं विधत्ते भजताम अनिच्छताम, जो मेरा बिना इच्छा का बिना स्वार्थ का जो भजन करते हैं मैं, मैं स्वयं देता हूं एक चीज। क्या? इच्छा पिधानम निजपाद पल्लवम, मैं मेरा चरण कमल देता हूं उन लोगों को। और ये कैसा है ये चरण कमल? कहते हैं इच्छा पिधानम, ये सारे संसार की इच्छाओं को ढक्कन लगा देने वाला है ये मेरा चरण कमल। एक बार मेरा चरण प्राप्त होगा, भक्त को और कुछ नहीं चाहिए, उसका भीख मंगा खत्म बिल्कुल। तो ये मैं देता हूं मेरे भक्तों को। तो ये है ठाकुर जी। भगवान कैसा है? पिता समान है। भगवान कैसे है? देवी देवता कैसे हैं? दुकानदार समान है। दुकानदार को जाके कोई लड़का, पांच साल का लड़का, छह साल का लड़का जाके बोलेगा मुझे बिमल गुटखा चाहिए, देगा नहीं देगा दुकान वाला? लेगा दस रुपया, गुटखा दे देगा। दस रुपए का कितने रुपए का जो भी आ रहा है, कितने रुपए आ रहा है प्रभु? अच्छा अभी कोई नहीं बोलेगा, बोलेंगे तो बोलेंगे महाराज जी बोलेगा कि मैं खाता हूँ करे। तो जो भी है, मैं दस रुपए का अंक लगाया, जो भी है, है ना। दुकान वाले को जाके अगर कोई लड़का दस रुपए बोलेगा बिमल चाहिए, दे देगा, नहीं यार देगा नहीं देगा। सिगरेट चाहिए दे देगा, पैसा लेगा दे देगा। वही लड़का अगर पिताजी के, पिताजी एक गुटखा मिलेगा क्या? पिताजी दस रुपया लेके दे दो ना, दो तमाचा लगाएगा, दस रुपया भी ले लेगा, है ना। तो कृष्ण पिता समान है, कृष्ण को पता है इसको चाहिए क्या, और पिताजी गुटखा नहीं देंगे, पैसा भी ले लेंगे, उसको कैडबरी चॉकलेट देंगे, बोले इसको चाहिए चॉकलेट, गुटखा क्या करेगा तू, चॉकलेट खा, आइसक्रीम खा, है ना। पिताजी ये करते हैं ना, यस। तो वैसे कृष्ण कौन है? कृष्ण हमें जो चाहिए वो नहीं देते हैं, हमें क्या जरूरत है वो देते हैं। हमें जो चाहिए डिमांड करते वो नहीं देते हैं, जो हमारे लिए भला है वो देते हैं कृष्ण। और दुकानदार यानी देवी देवता क्या करते हैं पता है? आपको जो चाहिए वो दे देंगे, शायद हो सकता है दे देंगे बड़ा कठिन परिश्रम करने के बाद, मगर उसमें फंसाना है, फंसोगे आप लोग। इसीलिए भक्त बुद्धिमान व्यक्ति कृष्ण की शरण लेगा, देवताओं का नहीं। तो आप अभी विचार कर लो, आप बुद्धिमान हो कि मूर्ख हो, आप डिसाइड कर लो। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। भक्तराज ध्रुव महाराज की जय, नारद जी महाराज की जय, श्रील प्रभुपाद की, ग्रंथराज श्रीमद् भागवत महापुराण की जय, श्रील प्रभुपाद की, आप सब की गौर प्रेमानंदे। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।